हेलो बच्चा party, welcome back to the yet another session. और आज की क्लास में हम करने वाले हैं आपके सीएमए ऑल सोर्सेज के question, probability, particular probability chapter के कॉन्सेप्ट बिल्डर के क्वेश्चन हमने पिछली क्लास तक कर लिया है। मैंने आपको पिछली क्लास में बताया था कि अब हम लोगों को क्वेश्चन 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 करने हैं। तो चलो क्वेश्चन क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बच्चों 2016 सिलेबस की मॉड्यूल के अंदर भी बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन इंस्टीट्यूट ने दिए थे और वो क्वेश्चन इंस्टीट्यूट अभी न्यू सिलेबस के अंदर पूछ रही है, तो इसीलिए ओल्ड सिलेबस के मॉड्यूल के क्वेश्चन हमें छोड़ना नहीं होता है किसी भी चैप्टर के अंदर। तो फटाफट से एक बार 2016 सिलेबस के अंदर टोटल 25 क्वेश्चंस नहीं, टोटल 62 क्वेश्चन है। न्यू सिलेबस की मॉड्यूल में 25 क्वेश्चन है, ओल्ड सिलेबस की मॉड्यूल में कितने क्वेश्चन है? 62। और आप खुद देख लेना कि ओल्ड सिलेबस के मॉड्यूल में जो क्वेश्चन है इंस्टीट्यूट ने वही क्वेश्चंस न्यू सिलेबस के मॉड्यूल में भी कुछ डाले हुए हैं। तो इंस्टीट्यूट ने पुरानी मॉड्यूल्स को भूला नहीं है, ये बात आपको याद रखनी है। तो 62 क्वेश्चन हमको सॉल्व करने हैं, ठीक है। देखो, initially probability was a branch of, सारे बच्चे बताओ शुरू शुरू में प्रोबेबिलिटी सिर्फ किसकी ब्रांच मानी जाती थी, फटाफट से बताओ। फिजिक्स, स्टैटिस्टिक्स, मैथ्स और इकोनॉमिक्स। वेरी वेरी गुड भैया, मैथ्स की ब्रांच मानी जाती थी, ये क्वेश्चन किया हुआ है हमारा, ठीक है। ओके, मैथ्स की ब्रांच मानी जाती थी, ये क्वेश्चन किया हुआ है। ओके, नेक्स्ट, नेक्स्ट देखो, if events are mutually exclusive then, अगर बच्चों दो इवेंट म्यूचुअली एक्सक्लूसिव हैं, इसका मतलब क्या हुआ कि दो इवेंट का इंटरसेक्शन जीरो है। बोलो हाँ, सारे बच्चे बोलो हाँ। मतलब दोनों साथ में कभी नहीं हो सकते, दोनों साथ में कभी नहीं हो सकते, दोनों साथ में कभी नहीं हो सकते, दोनों का इंटरसेक्शन जीरो है, दोनों का इंटरसेक्शन जीरो है, दोनों साथ में कभी नहीं हो सकते। तो both event can not occur at same time, दो इवेंट साथ में कभी नहीं हो सकते अगर दोनों क्या है, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है तो। नेक्स्ट, अगर दो इवेंट ए और बी म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है तो probability of A intersection B किसके बराबर होगा? अभी अभी मैंने बताया जीरो के बराबर होगा, क्योंकि दोनों में कुछ भी कॉमन नहीं है। बोलो हाँ, दोनों में कुछ भी कॉमन नहीं है, बोलो यस और नो। यस। नेक्स्ट, अगर दो इवेंट ए और बी जहां पर probability of A union B one के बराबर है, तो क्या हम कह सकते हैं कि ए और बी इवेंट क्या है? एग्जॉस्टिव इवेंट है। क्या है? एग्जॉस्टिव इवेंट है। ओके, इक्वली लाइकली कैसे होगा सुधांशु? एग्जॉस्टिव इवेंट है। ओके, तुम लोग वन देख के इक्वली लाइकली में मत आ जाया करो, जरूरी थोड़ी पॉइंट फाइव पॉइंट फाइव हो, हो सकता है पॉइंट टू हो, हो सकता है पॉइंट एट हो, हो सकता है पॉइंट फोर हो, हो सकता है पॉइंट सिक्स हो, हो सकता है पॉइंट सेवन हो, हो सकता है पॉइंट थ्री हो। इक्वली लाइकली में क्यों कूद जाते हो सीधा? अगर मेरे को एक बात बताओ, अगर तुम्हारी सारी प्रोबेबिलिटीज का टोटल मिला के वन आ रहा है तो आप उसको एग्जॉस्टिव कहते हो। इतना ही बोला है मैंने आपको याद रखने के लिए। एग्जॉस्टिव के केस में बच्चों बस आप ये याद रखो कि प्रोबेबिलिटी का टोटल वन आना चाहिए, तो उसको आप बोल सकते हो कि ये एग्जॉस्टिव इवेंट है, ठीक है।
आपको जितने भी इवेंट्स दिए हैं उसका टोटल अगर वन के बराबर आ रहा है तो आप कह सकते हो कि हमारा सैंपल स्पेस जो था, हमारा जो सैंपल स्पेस था उसके सारे आइटम आ गए इसके अंदर। हमारा जो भी सैंपल स्पेस होगा उसके सारे आइटम इसके अंदर आ गए। तो कभी भी याद रखना जब भी प्रोबेबिलिटी का टोटल अगर वन आ जाए, ओके, हाँ C M A all sources के क्वेश्चन ओके है फॉर एग्जाम। सुनो ध्यान से, अगर, अगर आपकी प्रोबेबिलिटीज का टोटल वन आ जाए तो आप कह सकते हो ये एग्जॉस्टिव है, ठीक है। तो इस वर्ड को याद रखना कि सारी प्रोबेबिलिटीज का टोटल वन आ जाएगा, ओके, यस। देखो प्रोबेबिलिटी ऑफ इवेंट ए वन के बराबर है तो इवेंट ए को आप क्या कह सकते हो, फटाफट से बताओ, सारे बच्चे बताओ। प्रोबेबिलिटी ऑफ इवेंट ए वन के बराबर है तो इवेंट ए एक कैसा इवेंट है, फटाफट से बताओ। श्योर इवेंट है, very very good, sure event है क्योंकि प्रोबेबिलिटी ऑफ ऑकरेंस वन है। वन मतलब हंड्रेड परसेंट ये इवेंट होगा, हंड्रेड परसेंट ये इवेंट होगा, ठीक है, ओके। बच्चों प्रोबेबिलिटी ऑफ ए नॉट वन के बराबर है, प्रोबेबिलिटी ऑफ ए नॉट वन के बराबर है तो यहां पर इवेंट ए को आप क्या कह सकते हो, इवेंट ए को आप क्या कह सकते हो, इम्प्रोबेबल इवेंट। अब ये वैसे इम्प्रोबेबल वर्ड इंस्टीट्यूट गलत यूज करती है, ये इम्पॉसिबल होना चाहिए, ठीक है, तुम लोग समझ रहे हो ना, इम्प्रोबेबल वर्ड स्टैटिस्टिक्स में यूज ही नहीं होता है, करेक्ट। इम्प्रोबेबल वर्ड स्टैटिस्टिक्स के अंदर या फिर प्रोबेबिलिटी के अंदर यूज ही नहीं होता, तो कायदे से ये इम्पॉसिबल होना चाहिए। यहाँ पर क्या होना चाहिए, इम्पॉसिबल। तो अब देखो एग्जाम में अगर ऐसा उल्टा पुल्टा क्वेश्चन एग्जाम में आ रहा है, है ना, उल्टा पुल्टा क्वेश्चन, तो तुम लोग दिमाग से ही आंसर दोगे क्योंकि इंस्टीट्यूट ने तो लगाया नहीं दिमाग यहाँ पर। सिमेट्रिक इवेंट हो ही नहीं सकता, सिमेट्री क्या होता है, सिमेट्री तो स्क्यूनेस का पार्ट है। डिपेंडेंट इवेंट नहीं है ये, ठीक है। श्योर इवेंट ये है ही नहीं, ए जो है यहाँ पर श्योर इवेंट नहीं है, क्यों, क्योंकि ए नॉट वन के बराबर है, इसका मतलब ए में कुछ भी नहीं है। बोलो हाँ, सारे बच्चे बताओ, अगर ए नॉट वन के बराबर है तो प्रोबेबिलिटी ऑफ ए क्या होता है, one minus probability of A not होता है। अगर ए नॉट वन के बराबर है मतलब probability of occurrence of event A zero है, correct. Probability of occurrence of event A zero है, जीरो है इसकी प्रोबेबिलिटी, ठीक है। तो जीरो प्रोबेबिलिटी मतलब ये एक इम्पॉसिबल इवेंट होना चाहिए, इंस्टीट्यूट ने इम्प्रोबेबल लिखा है, ठीक है, इम्प्रोबेबल लिखा है, इम्पॉसिबल इवेंट है, ओके। अब ये उल्टा पुल्टा वर्ड इंस्टीट्यूट यूज कर सकती है तुम लोग को थोड़ा गुमराह करने के लिए, तुमको कॉमन सेंस से आंसर देना है। इम्प्रोबेबल का मतलब इम्पॉसिबल इवेंट ही है, ठीक है। अच्छा डिपेंडेंट इवेंट क्या होता है, सोनम पूछ रही बेटा डिपेंडेंट इवेंट क्या होता है, जो एक इवेंट दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट हो, सिंपल कंडीशनल प्रोबेबिलिटी।
कंडीशनल प्रोबेबिलिटी अभी आएगा ना क्वेश्चन, ठीक है। कंडीशनल प्रोबेबिलिटी सबको आता है ना, फटाफट से बताओ। P A intersection B upon P B, फटाफट से बताओ। कंडीशनल प्रोबेबिलिटी डिपेंडेंट इवेंट, जहाँ एक इवेंट दूसरे इवेंट के ऊपर डिपेंडेंट है। ओके चलो, एक अनबायस्ड कॉइन को आप टॉस कर रहे हो एक बार, then the two event head और टेल आर. सारे बच्चे बताओ, अगर हम एक कॉइन को टॉस कर रहे हैं तो वो जो दो इवेंट होगा हेड और टेल, वो कैसा इवेंट है? क्या वो म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है? हाँ, क्योंकि एक के होने से दूसरे के दूसरा नहीं होगा। सारे बच्चे बोलो, क्या हेड और टेल कभी एक साथ आ सकते हैं? क्या हेड और टेल कभी एक साथ आ सकते हैं? आंसर इज नो। इसका मतलब वो म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट है। दूसरी बात फटाफट से बताओ, क्या probability of head plus probability of tail one के बराबर है? आंसर इज यस। इसका मतलब वो एग्जॉस्टिव इवेंट भी है, इसका मतलब वो एग्जॉस्टिव इवेंट भी है। इक्वली लाइकली मतलब क्या दोनों के आने के चांसेस बराबर हैं? आंसर इज यस। तो आंसर होगा ऑल ऑफ दीज, ठीक है, ऑल ऑफ दीज होगा answer. Probability of an event can assume any value between zero से लेकर वन तक। आपको पता है प्रोबेबिलिटी ऑफ एन इवेंट जीरो से लेकर वन तक कुछ भी आ सकता है, ठीक है, जीरो और वन को इंक्लूड करके। Dash of all probability is equal to one, तो sum of all probability is equal to one. अगर आप सारी प्रोबेबिलिटीज का टोटल निकालोगे तो वो वन के बराबर आती है। बोलो हाँ, अगर आप सारी प्रोबेबिलिटीज का टोटल निकालोगे तो that will be equal to one. Okay yes, चलो next, sum of probability of an event A and its complement, यानी कि ए प्लस ए नॉट बच्चों क्या होता है? वन के बराबर होता है ना। फटाफट से बताओ, ए प्लस ए नॉट यानी probability of happening of A plus probability of happening of A not, दोनों वन के बराबर होता है, करेक्ट? यस, क्योंकि हम लोग लिखते हैं ना यहाँ पर probability of A is equal to one minus probability of A not, तो इसका मतलब ये इधर आके प्लस हो जाता है ना। वैसे हम ऐसे भी लिखते हैं probability of A not is equal to one minus probability of A, correct? Complement मतलब बेटा सेट्स चैप्टर पढ़ना होगा उसके लिए सुधांशु। ओके, कॉम्प्लीमेंट का मतलब होता है ए को छोड़कर यूनिवर्स में बाकी सारी चीजें। सुधांशु सेट्स चैप्टर मैंने आपको कहा था दो चैप्टर, परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन और सेट्स, इसके बहुत सारे कॉन्सेप्ट प्रोबेबिलिटी चैप्टर में यूज आएँगे और वो आ रहे हैं, ठीक है। तो ए नॉट का मतलब होता है ए को छोड़कर यूनिवर्स में और कितने एलिमेंट्स हैं, ए को छोड़कर यूनिवर्स में और कितने एलिमेंट्स हैं उसको कहा जाता है ए नॉट, ठीक है। Okay, if A is an event and A not is its complement event, then फटाफट से बताओ इनमें से कौन सा सही है, बताओ। ऊपर अभी अभी मैंने आपको बता दिया है वैसे।
Very very good भैया, B is the answer. Probability of A not is equal to one minus probability of A. ठीक है, okay, simple. Next, if for two events A and B, probability of A intersection B is not equal to probability of A into probability of B. तो जरा याद करोगे, probability of A intersection B, probability of A into probability of B के बराबर कब होता है? सारे बच्चे बताओ, ये कब होता है? Probability of A intersection B, P A और P, P A into P B के बराबर कब होता है? जब इवेंट्स इंडिपेंडेंट है। Very very good, very very good. क्या तैयारी करके आए हो तुम, मजा आ गया, मजा आ गया। क्या, क्या, क्या प्रिपरेशन किया हो तुम लोग। इंडिपेंडेंट होते हैं तब। अब मैं बोलूं ये दोनों इक्वल नहीं है तो क्या बोलोगे? ये द-, ये डिपेंडेंट इवेंट है, सिंपल, उल्टा, opposite word, opposite word, correct. जब ये दोनों इक्वल होते हैं तब हम उसको इंडिपेंडेंट बोलते हैं। जब ये दोनों इक्वल ना हो, नॉट इक्वल हो, तो हम इसको डिपेंडेंट इवेंट बोलेंगे। बस सिंपल सी बात है। फटाफट से बोलो यस। हाँ, next, probability of occurrence of at least one of the event A और बी इज डिनोटेड बाय। तो एटलीस्ट वन मतलब A union B, probability of A union B. तो ए बी का मतलब होता है A intersection B, A plus B का मतलब होता है A union B, A by B का मतलब होता है A intersection B upon B, और ये है नन। तो फटाफट से बताओ कौन सा ऑप्शन है आंसर। ए प्लस बी का मतलब होता है ए यूनियन बी। तो एटलीस्ट वर्ड मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है और मैंने आपको उस टाइम पे भी कहा था कि ये चैप्टर में दोबारा से आएगा। एटलीस्ट का मतलब या फिर ए प्लस बी का मतलब ए यूनियन बी होता है, ठीक है। अगर एटलीस्ट लिखा रहा है क्वेश्चन में या फिर आपको ए प्लस बी दिया रहा है तो उसका मतलब ए यूनियन बी होता है, ठीक है, okay. Probability of occurrence of A as well as B is denoted by, मतलब ए बी दोनों साथ में होगा उसको हम क्या कहते हैं? सारे बच्चे बताओ, ए और बी दोनों को साथ में होने को हम क्या कहते हैं? ए और बी दोनों को साथ में होने को क्या बोलते हैं? वेरी वेरी गुड भैया, ए इंटरसेक्शन बी बोलते हैं, A intersection B. Okay, next, when number of cases favourable to the event A is equal to zero, तो probability of A is equal to zero, क्योंकि हमें पता है प्रोबेबिलिटी का फॉर्मूला होता है favourable outcome upon total outcome. अगर फेवरेबल आउटकम जीरो है और टोटल आउटकम कुछ भी हो, आंसर तो जीरो ही आएगा। Favourable outcome upon total outcome, favourable outcome zero है तो आंसर तो जीरो ही आएगा, टोटल आउटकम आप कुछ भी लिख लो, ठीक है, क्योंकि ऊपर जीरो आ गया। Yes, okay. Probability of A बच्चों फाइव बाई इलेवन है, then probability of complement of A is equal to, हमको पता है one minus five by eleven होता है ए कॉम्प्लीमेंट। ए कॉम्प्लीमेंट या ए नॉट का मतलब क्या होता है? वन माइनस ए, तो ये हो जाएगा सिक्स बाय इलेवन। बोलो हाँ, बोलो सिक्स बाय इलेवन, बोलो यस और नो।
यस भैया yes. Next, probability of A seven by eight, तो probability of A not one minus seven by eight, that is one by eight, ठीक है, सिंपल। अगर all possible outcome of a random experiment forms the, तो सारे बच्चे बताओ अगर एक रैंडम एक्सपेरिमेंट के सारे पॉसिबल आउटकम ले लोगे तो क्या बन के निकलेगा? इवेंट बनेगा, पूरा पूरा सैंपल बनेगा, दोनों बन जाएगा या नन ऑफ दीज? तो भैया इससे बन जाएगा सैंपल, या फिर उसको हम सैंपल स्पेस भी कहते हैं, या फिर हम उसको सैंपल स्पेस भी कहते हैं। तो अगर आप सारे पॉसिबल आउटकम का झुंड बनाओगे उसी को तो कहते हैं सैंपल, ठीक है। अब देखो यहाँ पर सैंपल इज इक्वल टू दिया है one two three four five six is the when a dice toss, तो बोल रहा है एक डाइस को, मतलब एक पासे को आप थ्रो करोगे तो सैंपल स्पेस है one two three four five six. तो बताओ ये एक इवेंट है या ये पूरा सैंपल है या सेट है या ये पूरा सैंपल स्पेस है? तो अब बच्चों जब आपको ऑप्शन में सैंपल भी दिया है और सैंपल स्पेस भी दिया है तो use the appropriate word sample space, ठीक है, use the appropriate word sample space. अगर सैंपल स्पेस नहीं लिखा है तो सैंपल लिख के आना, और अगर सैंपल स्पेस दिया हुआ है तो टिक दैट करेक्ट वर्ड, ठीक है, sample space. The value of probability of sample space where S is the sample space. तो बताओ अगर मैं सैंपल स्पेस की प्रोबेबिलिटी निकालूं सैंपल स्पेस के साथ तो क्या आएगी उसकी प्रोबेबिलिटी बताओ? The value of probability of sample space is 1। Sample space की प्रोबेबिलिटी सैंपल स्पेस के साथ ही निकालोगे तो 1 ही आएगा ना, फटाफट से बताओ। Yes, the probability space, the probability space in tossing two coins, तो two coins head tail tail head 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 tail tail, ठीक है, C answer, head tail tail head tail tail head head, okay. तो sample space of tossing, tossing two coins. Which set of function define a probability space of S A B C. तो बताओ इनमें से कौन सा प्रोबेबिलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको सही लग रहा है, बताओ इनमें से कौन सा प्रोबेबिलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको सही लग रहा है। तो क्या ये पॉसिबल है बच्चों, प्रोबेबिलिटी ऑफ ए और बी दोनों जीरो हो और प्रोबेबिलिटी ऑफ सी 1 हो? क्या ऐसा हो सकता है कि तीन आइटम है मेरे पास ए बी और सी, तो प्रोबेबिलिटी ऑफ ए और बी हो सकता है जीरो हो, मतलब उनके चांसेस ऑफ ऑकरेंस जीरो हो, और कंफर्म हो कि प्रोबेबिलिटी ऑफ सी ही आएगा, यानी कि ये एक श्योर इवेंट है। तो क्या ये चीज पॉसिबल है? सिंपल शब्दों में यार, P A plus P B plus P C one के बराबर आना चाहिए, तो वो प्रोबेबिलिटी में पॉसिबल है, correct. Probability of A plus probability of B plus probability of C one के बराबर आना चाहिए, तो वो पॉसिबल है, बात खत्म। तो क्या यहाँ P A plus P B plus P C one के बराबर आ रहा है? आंसर इज यस, तो it is possible, it is possible. Next देखो, पी ए वन बाय थ्री है, पी बी जीरो है और P C two by three है, तो again one by three plus zero plus two by three, ये भी आ गया 1 के बराबर, ये भी पॉसिबल है, ये भी पॉसिबल है।
क्या आंसर बोथ ए और बी होगा या आंसर नीदर ए और बी होगा? फटाफट से बताओ। आंसर होगा बोथ ए और बी, क्योंकि प्रोबेबिलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से दोनों पॉसिबल है। टोटल वन आना चाहिए, बात खत्म। तो वो प्रोबेबिलिटी में पॉसिबल है, ठीक है। पॉसिबिलिटी की पूछ रहा था, पॉसिबिलिटी की बात कर रहा था कि क्या ये चीज पॉसिबल है, तो हाँ पॉसिबल है, ठीक है। Which of the following set of function define a probability space. तो अब देखो अगेन यहाँ पर भी वैसे ही होगा, um, one by three, one by two, point five हो गया, point two five, point seven five, zero point three three, ये नहीं पॉसिबल है, ये पॉसिबल है, बी आंसर हो जाएगा इसका। देखो ए पॉसिबल नहीं है यहाँ पर, वन से ज़्यादा आ रहा है, वन से ज़्यादा आ रहा है, point three three plus point seven five, तो यार अब वन पॉइंट जीरो एट थ्री आ जा रहा है, वन पॉइंट जीरो एट थ्री आ जा रहा है यहाँ पर अगर आप तीनों प्रोबेबिलिटी का टोटल लगाओगे तो। तो हमें पता है प्रोबेबिलिटी की वैल्यू जीरो से लेकर वन तक पॉसिबल है, वन से ज़्यादा पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है, जबकि सेकंड वाले में वन आ रहा है total. Okay, let P be the probability function, sample space x one x two x three, और P x one one by four है, P x three one by three है, तो पी एक्स टू क्या होगा? तो हमें पता है probability of x one plus probability of x two plus probability of x three तीनों वन के बराबर होगा, क्योंकि प्रोबेबिलिटी की वैल्यू क्या होती है, वन होती है, ठीक है। तो हमको पी एक्स थ्री दिया हुआ है वन बाय थ्री और पी एक्स टू दिया, सॉरी पी एक्स वन दिया हुआ है one by four, P x two missing है और वही निकालने के लिए बोल रहे हैं, इज इक्वल टू वन। तो ये हो जाएगा P x two is equal to one minus one by four minus one by three, four three जा ट्वेल्व, ठीक है, तो twelve minus three minus four, twelve minus seven हो जाएगा five by twelve, five by twelve is the answer. Easy, फटाफट से बताओ, बोलो। बस मनीष बेटा last few days you have to be regular to get that edge, ठीक है, इजी, फटाफट से बताओ। तीन सारी प्रोबेबिलिटी का टोटल वन के बराबर होना चाहिए, तीन प्रोबेबिलिटी है, एक मिसिंग है, एक मिसिंग है, दो दिया हुआ है, तो वन में से इन दोनों को माइनस कर दो, आपका आंसर आ जाएगा, simple. The probability of occurrence of at least one of the two event A और B which may not be mutually exclusive is, तो दो ऐसे इवेंट और उसमें भी क्या बोल रहा है, एटलीस्ट, यानी कि probability of A union B पूछ रहा है, तो वैसे तो ए यूनियन बी ही दिया हुआ है, ऐसे इवेंट्स का बताओ जो कि म्यूचुअली एक्सक्लूसिव नहीं है, यानी कि उनका ए इंटरसेक्शन बी कुछ ना कुछ आएगा। ऐसे इवेंट का बताओ जो कि म्यूचुअली एक्सक्लूसिव नहीं है, मतलब उनका ए इंटरसेक्शन बी कुछ ना कुछ तो आएगा, बताओ। Very very good. Probability of A union B is equal to probability of A plus probability of B minus probability of A intersection B. ये है फॉर्मूला, ये है direct formula. Okay, probability of A दिया है, बी दिया है और इवेंट ए और बी इंडिपेंडेंट है, तो ए इंटरसेक्शन बी क्या होगा बच्चों, फटाफट से बताओ।
Probability of A intersection B independent के केस में कैसा होता है, फटाफट से बताओ भैया। Probability of A intersection B in case of independent event होता है probability of A into probability of B. तो प्रोबेबिलिटी ऑफ ए है, हाँ, प्रोबेबिलिटी ऑफ बी है थ्री बाय फाइव, तो ये हो गया three by ten. Oh my god, super easy. बोलो next, probability of A intersection B 0.60, probability of A union B 0.70। तो फॉर टू इवेंट्स ए और B, probability of A plus probability of B बताओ। सिंपल है, probability of A union B होता है probability of A plus probability of B minus probability of A intersection B. तो proba-, proba-, probability of A plus probability of B is equal to हो जाएगा P A union B plus P A intersection B. तो ये हो गया 0.60 plus 0.70, 7 8 9 10 11 12 13, 1.3 answer done done done. बोलो हाँ। सिंपल फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन, बोलो हाँ। यस, ओके। नेक्स्ट देखो, if for two independent events A and B probability of A union B जो है वो टू बाय थ्री है और probability of A two by five है, तो प्रोबेबिलिटी ऑफ बी क्या होगा? तो देखो दो इंडिपेंडेंट इवेंट है बच्चों, तो probability of A union B we can say P A plus P B minus P A intersection B को मैं P A into P B लिख दूँ फॉर इंडिपेंडेंट इवेंट। सारे बच्चे बताओ, for independent events, for independent events P A union B is equal to P A plus P B minus P A into P B. P A intersection B होता है ना ये, तो ये इंडिपेंडेंट इवेंट के लिए यही फॉर्मूला बनेगा ना। हाँ, अब मेरे को P A union B question में दिया है, कितना दिया है, टू बाय थ्री, और पी ए दिया है टू बाय फाइव। ओके, अब इसको सॉल्व करना है बच्चों, तो कुछ मत करो, इसको इधर लाके माइनस कर दो, ठीक है। तो ये हो जाएगा two by three minus two by five is equal to, यहाँ पर पी बी को कॉमन ले लो, तो पी बी कॉमन लिया, यहाँ पर बचा वन, वन माइनस यहाँ पर बचा टू बाय फाइव, तो वन माइनस टू बाय फाइव कितना होता है, थ्री बाय फाइव होता है। थ्री बाय फाइव को इधर लाके मल्टीप्लाई कर दो, पी बी मिल जाएगा आपको।
P B is equal to two divide by three memory plus two divide by five memory minus M R C into five divided by three, तो ये आ रहा है जीरो पॉइंट फोर फोर। तो चेक कर लो zero point four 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 कौन से ऑप्शन से आ रहा है। सेकेंड ऑप्शन से आ रहा है। Four by nine is zero point four four, four by nine is zero point four four. बताओ समझ में आया? फटाफट से बताओ। ठीक है, बोलो। ओके चलो नेक्स्ट। ए एंड बी दो इवेंट है, सच दैट पी ए दिया है, पी बी दिया है, पी ए इंटरसेक्शन बी दिया है, ए यूनियन बी निकालने बोल रहा है। तो आपको पता है ए यूनियन बी का फॉर्मूला क्या होता है, probability of A plus probability of B minus probability of A intersection B. बताओ कितना आ रहा है? ओके चलो कितना आया है, जीरो पॉइंट फाइव फाइव आ रहा है, zero point five five which is equal to eleven by twenty, eleven by twenty. Okay next, A B C बच्चों तीन म्यूचुअली एक्सक्लूसिव एग्जॉस्टिव इवेंट है such that P A is equal to two P B is equal to three P C है। तो पी बी की वैल्यू क्या होगी ये पूछ रहा है आपसे क्वेश्चन। तो तीनों बच्चों कैसे इवेंट है, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है, ओके, और एग्जॉस्टिव भी है, ठीक है। तो क्या मैं एज्यूम कर लूं बच्चों, देखो प्रोबेबिलिटी ऑफ ए एज्यूम क्या करना है, plus probability of B plus probability of C one के बराबर है, एग्जॉस्टिव इवेंट। फटाफट से बताओ, म्यूचुअली एग्जॉस्टिव इवेंट है तो तीनों की प्रोबेबिलिटी वन के बराबर होगी। हाँ, अब प्रोबेबिलिटी ऑफ ए को वैसे ही रहने दो, बाकी दोनों को पी ए के बेसिस पे कन्वर्ट कर दो, ठीक है, बाकी दोनों को पी ए की, या फिर हमको पी बी की वैल्यू निकालनी है ना, तो ए और सी को पी बी के बेसिस पे कन्वर्ट कर दो। तो सारे बच्चे बताओ, probability of A is equal to two probability of B के बराबर है। ओके, तो क्या मैं यहाँ कह सकता हूँ कि probability of A is equal to two P B मैं लिख सकता हूँ? फटाफट से बताओ, क्या मैं probability of A two P B लिख सकता हूँ? देखो ना यहाँ probability of A is equal to two P B के बराबर है, यस। और वैसे ही बच्चों टू पी बी जो है वो थ्री पी सी के बराबर है, थ्री पी सी के बराबर है। तो क्या मैं P C is equal to बोल सकता हूँ two by three P B? फटाफट से बताओ, क्या मैं बोल सकता हूँ two P B is equal to three P C के बराबर है? तो P C is equal to two by three, three को इधर ले आया, थ्री को इधर ले आया डिवाइड में, two by three P B, yes. तो यहाँ पर पी सी के जगह लिख दो, पी सी के जगह लिख दो two by three P B is equal to one. अब इसको सॉल्व करके पी बी का वैल्यू निकाल लो, तो एलसीएम आ जाएगा थ्री, ओके, थ्री टू जा सिक्स, थ्री वन जा थ्री is equal to one, ठीक है। तो six seven eight nine ten eleven, eleven P B upon three is equal to one, तो P B is equal to आ जाएगा three upon eleven, three upon eleven मतलब B, six by twenty two, three by eleven ही होता है, टू थ्री जा सिक्स, टू वन जा टू, टू वन जा टू, तो पी बी आ गया बच्चों थ्री बाई इलेवन। फटाफट से बोलो यस और नो। इजी, हमको पी बी निकालना था, तीनों एग्जॉस्टिव इवेंट थे, तो probability of A plus probability of B plus probability of C one के बराबर है। ओके, हमने P A P B P C था उसको, अब हमको निकालना था पी बी का वैल्यू, करेक्ट। हमको क्या निकालना था? हमको निकालना था पी बी का वैल्यू। तो पी बी का वैल्यू निकालना था, तो हमने पी ए और पी सी को पी बी के बेसिस पे कन्वर्ट कर दिया। तो फटाफट से बताओ, क्वेश्चन ने ही बोला है probability of A to probability of B के बराबर है, तो क्या प्रियांशु इसके जगह ये लिख सकता हूँ? कोई प्रॉब्लम है आपको? फटाफट से बताओ, क्या प्रोबेबिलिटी ऑफ ए के जगह टू प्रोबेबिलिटी ऑफ बी लिखने में कोई दिक्कत?
क्वेश्चन ने ही कहा है, कोई दिक्कत? नो, तो मैंने लिख दिया लो, पी ए के जगह मैंने टू पी बी लिख दिया, ओके नो प्रॉब्लम। उसके बाद पी सी, क्वेश्चन ने कहा कि two P B three P C के बराबर है। क्वेश्चन ने कहा कि आपका two P B three P C के बराबर है, ठीक है, यानी टू बी थ्री सी के बराबर है, ओके। तो हमने P C is equal to लिया, थ्री को यहाँ ले आओ नीचे, थ्री को यहाँ नीचे ले आओ, तो पी सी का वैल्यू हमने निकाल लिया two by three P B. इसमें किसी को कोई दिक्कत? फटाफट से बताओ। P C is equal to three को इधर ले आए, two by three P B, तो पी सी के जगह हम यहाँ पर लिख देते हैं, पी सी के जगह हम यहाँ पर लिख देते हैं two by three P B. P C के जगह हमने क्या लिख दिया, टू बाय थ्री पी बी लिख दिया, ठीक है, इज इक्वल टू वन। अब इसको हमने नॉर्मली सॉल्व कर दिया, नॉर्मली जैसे सॉल्व करते हैं, एलसीएम निकाले, एलसीएम तो थ्री आएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ वन है, यहाँ वन है, ठीक है। तो अब ये थ्री टू जा सिक्स हो गया, ये यहाँ कुछ नहीं है तो थ्री वन जा थ्री हो गया, और यहाँ पर तो एलसीएम यहीं से निकला है तो थ्री और थ्री एलसीएम सेम हो जाएगा, ठीक है। यहाँ भी थ्री, यहाँ भी एलसीएम थ्री आया तो ये टू पी बी ही रहेगा, टू पी बी, तीनों को प्लस किया six seven eight nine ten eleven, तो ये हो गया eleven P B upon three, तो ये थ्री ऊपर चला गया, ये इलेवन नीचे चला गया, तो P B is equal to हो गया थ्री अपॉन इलेवन, जिसको आप बोल सकते हो सिक्स बाई ट्वेंटी टू के बराबर है। सिक्स बाई टू थ्री जा सिक्स, टू वन जा टू, टू वन टू, सिंपल। बताओ आगे समझ में? अब इसको तुम लोग एक्स लेके सॉल्व करो, जैसे करना वैसे सॉल्व करो, आंसर तो सेम ही आएगा लास्ट में, ठीक है। मैंने पीबी के फॉर्मेट में इसलिए तोड़ लिया क्वेश्चन को, ऐसा एक और क्वेश्चन आगे आएगा सेम क्वेश्चन। मैंने पीबी के फॉर्मेट में क्वेश्चन को इसलिए तोड़ लिया क्योंकि आंसर ही पीबी निकालना था। तो क्या पहले मैं पीए को एक्स एज्यूम करूं फिर सॉल्व करूं, उससे अच्छा डायरेक्टली सॉल्व कर लिया। Okay, PB is equal to PC कर, वही मैं बोल रहा हूँ आफीसा, जैसे आपको सॉल्व करना आप कर सकते हो। PB is equal to three PC तो नहीं है, two PB is equal to three PC है क्वेश्चन में, ठीक है। तो उस बात का ध्यान रखना ना, क्वेश्चन में जो डेटा दिया है उस बात का ध्यान रखना, ठीक है। तो तुम लोगों को जैसे सॉल्व करना है करो, फाइनल आंसर तो सेम ही आएगा। मैंने इसलिए ऐसे सॉल्व किया क्योंकि मेरे को निकालना पीबी था, तो मैंने पूरे डेटा को पीबी के फॉर्मेट में कन्वर्ट कर लिया। I think this is the most convenient way to find this answer. फिर एक्स एज्यूम करोगे, फिर निकालोगे आंसर, लॉन्ग कट हो जाएगा, ठीक है बच्चों, डन। बोलो।
ओके चलो देखो, इफ ए बी सी तीन म्यूचुअली एक्सक्लूसिव और एग्जॉस्टिव इवेंट्स हैं तो P A plus P B plus P C किसके बराबर होगा? वन के बराबर होगा, क्योंकि एग्जॉस्टिव इवेंट है, ठीक है। Probability of A six by nine है तो odd against the event, odds against the event बच्चों, तो प्रोबेबिलिटी ऑफ ए दिया हुआ है आपको सिक्स बाय नाइन, इसका मतलब क्या है? सिक्स इज टू थ्री होगा, odd in favour, odd in favour six is to three होगा ना। आपसे पूछ रहा है ऑड अगेंस्ट बताओ, तो ऑड अगेंस्ट मतलब थ्री बाय नाइन हो जाएगा, बात खत्म, one minus six by nine, correct? बोलो। थ्री इज टू नाइन नहीं बोलना दीक्षा, थ्री बाय नाइन बोलो, ठीक है। Three by nine, three is to nine नहीं बोलना, ऑफेंसिव हो जाएगा, ठीक है Diksha. Three is to nine is offensive odds के केस में, थ्री बाय नाइन बोलो, ठीक है। ठीक है, तो ये फेवर है और ये अगेंस्ट है। नेक्स्ट, अगर पी और क्यू ऑड इन फेवर है तो प्रोबेबिलिटी ऑफ इवेंट क्या होगा बच्चों? तो ऑड इन फेवर है पी एंड क्यू, यानी कि फेवर है पी अपॉन प्रोबेबिलिटी पूछा है ना, तो प्रोबेबिलिटी में पी प्लस क्यू बोथ, ठीक है। पी ए होगा तो पहले वाला ऑड इन फेवर है, हाँ देखो कुछ नहीं लिखा है मतलब ऑड इन फेवर है। अच्छा एक बात बताओ दीक्षा, आपको पी ए दिया हुआ है और ऑड अगेंस्ट पूछ रहा है, तो पक्का थोड़ा सा लॉजिक यहाँ पर थोड़ा सा मतलब अपने को समझना पड़ेगा अंडरस्टैंडिंग पॉइंट ऑफ व्यू से कि ये पक्का ऑड इन फेवर दिया होगा। अच्छा एक बात बताओ, पहले क्या प्रीफर करते हैं हम, चीजें जो दी रहती है अगर नथिंग इज मेंशन तो बाय डिफॉल्ट क्या एज्यूम करें कि जो रेशियो दिया है वो पक्का फेवर वाला होगा, करेक्ट? रेशियो या फिर प्रोबेबिलिटी वॉट एवर, दोनों में से जो भी दिया हुआ है पहले क्या एज्यूम करना चाहिए हमको? पहले हमको ये एज्यूम करना चाहिए कि फेवर ही दिया होगा, ऑड इन फेवर दिया होगा। तो एक ये जनरल एजम्पशन है, ये डिफॉल्ट एजम्पशन है कि चाहे प्रोबेबिलिटी दिया हो चाहे रेशियो दिया हो, वी विल एज्यूम कि पहले हमको फेवर की दी है बाद में अगेंस्ट की दी है, जब तक वो ऑड अगेंस्ट ना बोल दे, ठीक है। अब बताओ बच्चों, पी और क्यू ऑड इन फेवर दिया हुआ है, आपसे पूछ रहा है probability of happening of the event बताओ। प्रोबेबिलिटी ऑफ इवेंट मतलब वही कि वो इवेंट हो जाएगा, उसकी प्रोबेबिलिटी क्या है, तो फेवर अपॉन टोटल, बोलो हाँ, फटाफट से बताओ, फेवर अपॉन टोटल, बोलो हाँ।
Okay, next, odd in favour of one student passing a test three to seven. तो ऑड इन फेवर दिया है of passing a test three to seven, मतलब तीन बार पास हो जाएगा, सात बार फेल हो जाएगा। Odd against another student passing a test three to five, odd against दिया है मतलब तीन बार फेल हो जाएगा, पांच बार पास हो जाएगा। तो probability that both will pass, तो बोल रहा है दोनों पास हो जाए इसकी प्रोबेबिलिटी बताओ। तो पहला बंदा पास होने की प्रोबेबिलिटी है थ्री बाय टेन और दूसरा बंदा पास होने की प्रोबेबिलिटी है फाइव बाय एट, ठीक है। ऑड अगेंस्ट दिया है ना, मतलब ये, अ, फेल का दिया है और ये पास का दिया है, ठीक है। तो ये हो जाएगा फाइव थ्री जा फिफ्टीन, नहीं देखो फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, तो three by sixteen, three by sixteen. बोलो हाँ। पहले वाले का ऑड इन फेवर दिया था, दूसरे वाले का ऑड अगेंस्ट दिया हुआ था। बोल रहा था बताओ प्रोबेबिलिटी कि दोनों पास होने चाहिए, दोनों दोनों, एटलीस्ट वन नहीं बोल रहा है, एटलीस्ट वन बोलता है तो यूनियन निकालते हैं। बोल रहा है दोनों पास हो जाए उसकी प्रोबेबिलिटी बताओ। तो ये पास होगा उसकी प्रोबेबिलिटी है थ्री और ये पास होगा उसकी प्रोबेबिलिटी है फाइव, क्योंकि अगेंस्ट दिया हुआ था, ठीक है। डन बच्चों। Okay next, the odd in favour of a student दिया है और ऑड अगेंस्ट अनदर स्टूडेंट दिया है। बोल रहा है प्रोबेबिलिटी कि दोनों फेल हो जाए, तो इसकी फेल होने की प्रोबेबिलिटी सेवन है, इसकी फेल होने की प्रोबेबिलिटी थ्री है, तो seven by ten into three by eight, twenty one by eighty. Done, twenty one by eighty. Okay next, a bag contain twenty disc number one to twenty. A disc is drawn from the bag, the probability that the number on its multiple of three. तो बोल रहा है वन से लेकर ट्वेंटी तक बीस नंबर के डिस्क पड़े हुए हैं एक झोले के अंदर, एक बैग के अंदर। बोल रहा है क्या प्रोबेबिलिटी है कि आप एक डिस्क को ड्रॉन करोगे रैंडमली तो वो थ्री का मल्टीपल होगा। तो थ्री का मल्टीपल अप टू ट्वेंटी कितने नंबर होते हैं बताओ? थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, थ्री सिक्स जा एटीन, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन। तो वो तो ट्वेंटी से ऊपर चला गया। तो टोटल तीन तीन छः नंबर होते हैं जो कि थ्री के मल्टीपल होते हैं वन से लेकर ट्वेंटी के बीच में। टोटल आउटकम कितने हैं? ट्वेंटी। तो favourable outcome upon total outcome, तो ये हो गया सिक्स बाय ट्वेंटी यानी कि three by ten, three by ten आपका आंसर है। ओके ओके, फटाफट से बताओ।
Okay, next, a number of selected, a number is selected from the set 1 से लेकर 25, 1 2 3 4 dot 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 25, 35 वाला फिर से एक्सप्लेन करो। 35 में बेटा बोल रहा था बताओ दोनों फेल हो जाने चाहिए, तो ये तो ऑड इन फेवर दिया है, मतलब ये वाला दिया हुआ है पास का और ये वाला दिया हुआ है फेल का, तो इसका फेल वाला उठा लो। और इसका ऑड अगेंस्ट दिया हुआ है, इसका ऑड अगेंस्ट दिया हुआ है मतलब ये वाला दिया है फेल का और ये वाला दिया है पास का, तो इसका 3 उठा लो, इसका 3 उठा लो और इसका 7 उठा लो, तो इसकी फेल होने की प्रोबेबिलिटी है seven by ten, seven by total, और इसकी फेल होने की प्रोबेबिलिटी है three by eight, three by total, तो twenty one by eighty answer. ठीक है, बताओ दोनों फेल होने चाहिए थे, बोथ विल फेल, तो दोनों की फेल होने की प्रोबेबिलिटी को मल्टीप्लाई कर दिया। यस प्रियांशु, आप ग्रुप में पूछ सकते हो, I will activate the group after the class. ठीक है, after the class ends, whole class. चलो next, a number of a number is selected from 1 2 3 4 up to 25 dot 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 25, यानी 25 नंबर है हमारे पास। The probability that it will be a divisible by 4 और 7, ठीक है, तो या तो 4 या तो 7 से वो डिविजिबल हो, इसकी क्या प्रोबेबिलिटी है? तो 1 से लेकर 25 तक 4 से डिविजिबल होने वाले कितने नंबर होते हैं बताओ? 4 1 जा 4, 4 2 जा 8, 4 3 जा 12, 4 4 जा 16, 4 5 जा 20, 4 6 जा 24। और 7 से डिविजिबल होने वाले कितने नंबर हो गए? ये 3 3 6 नंबर हो गए ना। सेवन वन जा सेवन, सेवन टू जा फोर्टीन, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, ये हो गए 3 नंबर। तो टोटल 9 नंबर हो गए बच्चों जो या तो 4 से या तो 7 से डिविजिबल है, 1 से लेकर 25 के बीच में। टोटल नंबर ऑफ नंबर है 25, तो 9 डिवाइडेड बाय 25, आंसर है 0.36। बोलो इजी। 1 से लेकर 25 तक वो नंबर्स बताओ जो, जो 4 और 7 से डिविजिबल है, यानी कि 4 से भी डिविजिबल है और 7 से भी डिविजिबल है, वो नंबर बताने थे। तो 6 नंबर ऐसे हैं जो कि 4 से डिविजिबल है और 3 नंबर ऐसे हैं जो कि 7 से डिविजिबल है, 1 से लेकर 25 की रेंज में। ओके, और कोई भी कॉमन नंबर नहीं है दोनों के बीच में। हाँ, तो और का मतलब होता है यूनियन, यूनियन का मतलब होता है 4 का भी सारे लो, 4 के भी सारे नंबर लो, 7 के भी सारे नंबर लो, ठीक है। और का मतलब यूनियन, यूनियन का मतलब प्लस, ठीक है दीक्षा, याद रखना। और का मतलब यूनियन, यूनियन का मतलब प्लस। एंड का मतलब होता है ऐसे नंबर जो दोनों से डिविजिबल हैं, वो जीरो होता, क्योंकि ऐसा एक भी नंबर नहीं जो दोनों से डिविजिबल हो, ठीक है।
ठीक है, एंड का मतलब क्या होता है, जो दोनों से डिविजिबल हो, तो ऐसा कोई भी नंबर नहीं जो दोनों से डिविजिबल हो, तो उसका आंसर जीरो होता। नेक्स्ट देखो, एक बैग में थर्टी बॉल्स हैं जो कि वन से लेकर थर्टी तक नंबरिंग में है। एक बॉल आप ड्रॉ कर रहे हो रैंडमली, प्रोबेबिलिटी बताओ कि number of the drawn ball will multiple of three और सेवन। तो प्रोबेबिलिटी बताओ कि जो आपने बॉल ड्रॉ की है वो या तो थ्री या तो सेवन का मल्टीपल होना चाहिए। तो बच्चों वन से लेकर थर्टी के बीच में थ्री की टेबल में आने वाले कितने नंबर होते हैं? पूरे दस। थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, थ्री सिक्स जा एटीन, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, थ्री टेन जा थर्टी। ठीक है, तो तीन से डिविजिबल होने वाले दस नंबर होते हैं और सेवन से डिविजिबल होने वाले सेवन वन जा सेवन, सेवन टू जा फोर्टीन, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, चार नंबर होते हैं। ठीक है, तो टोटल फोर्टीन नंबर हो गए। लेकिन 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 आपको पता है ट्वेंटी वन दोनों की टेबल में आ रहा है। हाँ, थर्टी भी इंक्लूडेड है, वन टू थर्टी बोला है ना, फ्रॉम बोला है ना, बिटवीन बोला है क्या? फटाफट से बताओ ईशा, फ्रॉम बोला है ना, बिटवीन थोड़ी बोला है। बिटवीन बोलता तो टू से लेकर ट्वेंटी नाइन लेते, फ्रॉम बोला है। हाँ, तो सारे बच्चे बताओ ट्वेंटी वन दोनों की टेबल में आ गया, थ्री में भी आ गया, सेवन में भी आ गया, डबल काउंटिंग हो गई। अरे वही तो कर रहे हैं परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन में जो किया था, डबल काउंटिंग हो गई। एक हटाओ, एक हटाओ, क्या हटा रहे हैं? ट्वेंटी वन हटा रहे हैं, एक बार हटा रहे हैं ना, दो बार काउंट हो गया है। तो बेटा थर्टीन नंबर ऐसे हैं जो या तो थ्री या तो सेवन से डिविजिबल है। ठीक है, तेरह नंबर ऐसे हैं आउट ऑफ थर्टी जो कि थ्री या फिर सेवन से डिविजिबल है, तो थर्टीन बाय थर्टी डन। तेरह नंबर ऐसे हैं जो या तो थ्री या तो सेवन से डिविजिबल है। ओके भैया done. Next, if an unbiased coin is tossed twice, the probability of obtaining at least one tail, मतलब कम से कम एक टेल आना चाहिए। तो मेरा फंडा क्या है? अच्छा, दो ही कॉइन टॉस कर, कर रहे हो ना, इजी क्वेश्चन है। एटलीस्ट वन टेल बच्चों, tail head, head tail, tail tail, at least one बोला है ना, तो टेल हेड ले लो, हेड टेल ले लो और टेल टेल ले लो, चौथा वाला हेड हेड है। ओके ठीक है, चौथा वाला क्या है? हेड हेड है, तो हेड हेड में टेल नहीं है। एटलीस्ट वन टेल बोला था, यानी एक या उससे ज्यादा, तो ज्यादा से ज्यादा दो ही टेल आ सकता है। तो थ्री बाय फोर यानी कि जीरो पॉइंट सेवन फाइव। ठीक है, ओके। दो अनबायस्ड कॉइन आप टॉस कर रहे हो, probability of obtaining one head and one tail, तो बोल रहा है क्या प्रोबेबिलिटी कि एक हेड आना चाहिए एक टेल आना चाहिए, तो एक होगा टेल हेड और एक होगा हेड टेल, तो प्रोबेबिलिटी है टू बाय फोर यानी कि जीरो पॉइंट फाइव। ठीक है, two by four, one head and one tail. ठीक है, one head and one tail.
तीन कॉइन को टॉस कर रहे हो together, probability of getting exactly two heads, probability of obtain, uh, getting exactly two. तो पहले बताओ थ्री कॉइन टॉस यानी कि टू की पावर थ्री, सैंपल स्पेस हो गया एट, बोलो हाँ। अब एग्जैक्टली टू हेड चाहिए मेरे को, तो एक हो सकता है हेड हेड टेल, एक हो सकता है टेल हेड हेड, और एक हो सकता है हेड टेल हेड। यही तीन हो सकता है, फटाफट से बताओ, बस यही तीन हो सकता है ना, head head tail, tail head head और head tail head, exactly two heads. ठीक है, तो ये हो गया थ्री बाय एट। ठीक है, बोलो। Okay next, four coin toss, oh my god, four coin toss, probability that there are only two heads. तो बोल रहा है प्रोबेबिलिटी बताओ कि दो हेड आना चाहिए। ओके, तो head head tail tail, head tail head tail, head tail tail head. ठीक है, फिर उसके बाद टेल हेड टेल हेड, फिर उसके बाद टेल टेल हेड हेड, फिर उसके बाद टेल हेड हेड टेल। हम्म, फटाफट से बताओ, इतने ही आउटकम बन सकते हैं बस। बोलो, फोर कॉइन टॉस में दो हेड्स के बाद इत-, इतने ही आउटकम बन रहे हैं ना। फोर कॉइन टॉस में दो हेड आना चाहिए कि इतने ही आउटकम बन रहे हैं। ओके, तो छह आउटकम बन रहे हैं। अब फोर कॉइन टॉस की सैंपल स्पेस क्या होगा, टू की पावर फोर, टू की पावर फोर, तो टू इंटू दो तीन चार सिक्सटीन, तो सिक्स बाय सिक्सटीन, सिक्स बाय सिक्सटीन मतलब टू थ्री जा सिक्स, टू एट जा सिक्सटीन। ये भी आ गया थ्री बाय एट, ये भी आ गया थ्री बाय एट। तो फोर कॉइन टॉस में भी अगर आप एग्जैक्टली टू हेड्स निकालना चाहते हो, it will be three by eight. ठीक है, बोलो।
Okay, next, probability of throwing an even number with an ordinary six face dice. तो बोल रहा है इवन नंबर थ्रो करने की प्रोबेबिलिटी क्या है? Two four six, three by six, one by two. Two four six बोलो हाँ, इवन नंबर सिर्फ तीन ही होते हैं। एक डाइस आप थ्रो करोगे तो तीन इवन नंबर आ सकते हैं, टू आ सकता है, फोर आ सकता है, सिक्स आ सकता है, out of total one two three four five six. ठीक है, अगर दो अनबायस्ड डाइस को आप रोल कर रहे हो, what is the probability of getting sum of the points neither six nor nine. तो ना ही सिक्स आना चाहिए ना ही नाइन आना चाहिए। तो ये वाला, ये वाला जो मेरे को ढूंढना पड़ेगा एग्जाम में बहुत बड़ा हो जाएगा। अगर तुम्हारा मन है तुम पीछे रफ में सैंपल स्पेस बना सकते हो, पर मैं ऐसा सोचता हूँ कि मैं निकाल लेता हूँ टोटल कितने ऐसे आउटकम हो सकते हैं जिसमें सिक्स और नाइन आ रहे हैं, फिर उसको टोटल नंबर ऑफ आउटकम से माइनस कर दूंगा। टोटल नंबर ऑफ आउटकम क्या है बच्चों? सिक्स का स्क्वायर यानी कि थर्टी सिक्स। तो मैं थर्टी सिक्स में से माइनस कर दूंगा वो आउटकम जिसमें सिक्स और नाइन टोटल आ रहा हो। ठीक है, बोलो हाँ। देखो तो टोटल, टोटल, अरे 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 कैसे नहीं समझ में आया तुम लोग को, कैसे करते हो तुम लोग, मस्ती कर रहे हो। मेरे को एक बात बताओ, दो डाइस थ्रो करोगे टोटल आउटकम थर्टी सिक्स है ना? बोलो हाँ। दो डाइस थ्रो करोगे तो टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स कितने हैं? थर्टी सिक्स है। क्वेश्चन कह रहा है कि बताओ ऐसे आउटकम्स बताओ जिसमें दो डाइस आप थ्रो कर रहे हो तो दोनों का जो सम है वो सिक्स और नाइन नहीं आना चाहिए। ठीक है, what is the probability of getting a sum of the pointers neither six nor nine, मतलब ना तो उन दोनों का टोटल सिक्स आना चाहिए ना तो उन दोनों का टोटल नाइन आना चाहिए। तो ये मैंने वो आउटकम्स निकाल लिए जिसमें टोटल सिक्स आ रहा है, और ये मैंने वो आउटकम निकाल लिए जिसमें टोटल नाइन आ रहा है। ठीक है, ये मैंने वो आउटकम निकाल लिए जिसमें टोटल सिक्स आ रहा है, देख लो one five two four three three four two five one, और ये मैंने वो आउटकम निकाल लिया जिसमें टोटल करने से नाइन आ रहा है, थ्री सिक्स फोर फाइव, ठीक है, फाइव फोर सिक्स थ्री। ओके, तो अब मैं क्या करूंगा, टोटल नंबर ऑफ आउटकम में से वो वाले आउटकम्स को माइनस कर देता हूं, तो मुझे वो आउटकम मिल गए जिसमें सिक्स भी नहीं आ रहा होगा और नाइन भी नहीं आ रहा होगा, करेक्ट।
बोलो हाँ। अभी समझ में आया? समझ में आया? मैंने वो आउटकम्स को माइनस कर दिए जिसमें सिक्स और नाइन टोटल आ रहा है, मैंने उन आउटकम्स को माइनस कर दिया, तो वो आउटकम्स मिल गए जिसमें ना ही सिक्स आ रहा होगा ना ही नाइन आ रहा होगा। Twenty seven upon thirty six answer, तो ये आ रहा है पॉइंट सेवन फाइव। ठीक है, ध्यान से देखो और बताओ, ध्यान से देखो और बताओ। हमको निकालना था क्वेश्चन में, बताओ कि सम जो है वो सिक्स और नाइन नहीं आना चाहिए, उसकी प्रोबेबिलिटी क्या है। दो डाइस थ्रो करोगे तो जो नंबर्स होने वाले हैं दोनों डाइस में, उसका जो सम है वो सिक्स और नाइन नहीं आना चाहिए, की प्रोबेबिलिटी क्या है। तो सिक्स आने की प्रोबेबिलिटी ये है और नाइन आने की प्रोबेबिलिटी ये है। इन दोनों को पकड़ो, टोटल नाइन आउटकम्स हैं, थर्टी सिक्स टोटल आउटकम्स है, उसमें से नाइन को माइनस कर दो तो ट्वेंटी सेवन वो आउटकम्स आ गए जिसमें ना तो सिक्स आ रहा होगा सम, ना तो नाइन आ रहा होगा। Twenty seven divide by total outcome thirty six is your probability. Clear? बोलो बोलो यस और नो। ओके नेक्स्ट, दो डाइस को आप थ्रो कर रहे हो together, probability that the event the difference of number shown is two. तो बोल रहा है दो डाइस आप थ्रो कर रहे हो, बताओ डिफरेंस यानी कि दो नंबर जो आ रहे हैं उनको माइनस करने से टू आना चाहिए। तो बच्चों पहला हो जाएगा आपका वन थ्री, दूसरा हो जाएगा टू फोर, फिर आ जाएगा थ्री फाइव, फिर आ जाएगा फोर टू, फिर आ जाएगा फाइव थ्री, फिर आ जाएगा सिक्स फोर, फिर आ जाएगा फोर सिक्स, फोर टू यहाँ हो गया, one three two four three five, five three four two four six four three, कोई एक मिसिंग है, अच्छा हाँ थ्री वन, यस थ्री वन, तो आठ आउटकम हो गए, ठीक है। और टोटल नंबर आउटकम कितने होते हैं थर्टी सिक्स, तो एट अपॉन थर्टी सिक्स यानी कि ये हो जाएगा फोर टू जा एट, फोर नाइन जा थर्टी सिक्स, टू बाय नाइन, ठीक है, टू बाय नाइन। बोलो हाँ। तो दोनों के बीच का जो आपके दो डाइस आप थ्रो कर रहे हो तो दोनों के बीच का जो डिफरेंस है वो टू आना चाहिए, तो दिस इज द आंसर, ठीक है। ओके फटाफट से बताओ।
ओके चलो नेक्स्ट। दो डाइस आप थ्रो कर रहे हो, probability of the event that the sum of the number shown is greater than five. तो बोल रहा है प्रोबेबिलिटी बताओ कि जो सम आ रहा है वो ग्रेटर देन फाइव आना चाहिए। अब अगेन ये बड़ा सैंपल स्पेस बन रहा है, ज्यादातर नंबर ग्रेटर देन फाइव ही होते हैं, तो क्या हम लेस देन फाइव निकालें और उसको टोटल से माइनस कर दें तो ज्यादा आसान होगा। फटाफट से बताओ, ग्रेटर देन फाइव पूछा है तो क्या हम लेस देन इक्वल टू फाइव निकालें? ग्रेटर देन फाइव पूछा है ना, ग्रेटर देन फाइव पूछा है, प्रोबेबिलिटी ग्रेटर देन फाइव, तो हम less than equal to five निकालते हैं और टोटल से माइनस कर देते हैं। तो बच्चों वन वाली जो सीरीज होती है उसमें one one less than equal to five है, वन टू भी है, वन थ्री भी है, वन फोर भी है, वन फाइव नहीं है। वन फाइव क्या हो गया, सिक्स हो गया, तो सिक्स तो ग्रेटर देन फाइव हो गया, ठीक है। टू वाली सीरीज में हो जाएगा टू वन, टू टू और टू थ्री। थ्री वाली सीरीज में हो जाएगा थ्री वन, थ्री टू और फोर वाली सीरीज में हो जाएगा फोर वन। तो बस इतने ही आउटकम दो डाइस थ्रो में ऐसे हो सकते हैं जो less than equal to five आ रहे हैं, ठीक है। Okay, one minus probability of less than equal to five हम लोग करने जा रहे हैं। ओके, तो फटाफट से बताओ इतने ही आउटकम ऐसे बन सकते हैं जो कि दो डाइस थ्रो करने से less than equal to five का आउटकम आपको दे सकते हैं। तो चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ठीक है। ओके, तो ten divided by thirty six, one minus ten divide by thirty six, twenty six by thirty six, तो twenty six by thirty six, two one जा टू, टू थ्री जा सिक्स, टू वन जा टू, टू एट जा सिक्सटीन, थर्टीन बाय एटीन आंसर, ठीक है। ओके अभिषेक हो गया बेटा, रात रात को अपलोड हो जाएगा, रात तक अपलोड हो जाएगा, ठीक है अभिषेक। थर्टीन बाय एटीन बोलो हाँ। हाँ सुधांशु यस, ठीक है। आपसे क्वेश्चन ने पूछा था दो डाइस आप थ्रो करोगे, probability of the probability that the sum of the two numbers जो कि डाइस में आएँगे वो फाइव से बड़े होने चाहिए। तो फाइव से बड़े नंबर बहुत सारे हो जाते हैं, तो हमने क्या किया, less than equal to five निकाल लिया और उसको टोटल से माइनस कर दिया, ठीक है। Less than equal to five निकाल लिया कि less than equal to five sum किस में किस में आ रहा है और उसको टोटल से माइनस कर दिया। ओके।
नहीं नहीं, उतना हैवी चैप्टर नहीं है। चलो next, a card is drawn from a well shuffled pack of playing cards, the probability that it is a king. तो बताओ किंग की प्रोबेबिलिटी क्या है बच्चों? फोर बाय फिफ्टी टू, क्योंकि चार किंग होते हैं कार्ड्स में। कितने किंग होते हैं? चार किंग होते हैं, राइट। ये देखो हर, हर इसके अंदर एक एक किंग होता है, हार्ट, डायमंड, स्पेड और क्लब, सबके अंदर एक एक किंग होता है, ठीक है, जिसको हम फेस कार्ड या फिर कोर्ट कार्ड भी कहते हैं, ठीक है, ओके। और जोकर को बच्चों हम लोग नेव भी कहते हैं। ये सब वर्ड याद रखना एग्जाम में, ठीक है, पूछ सकते हैं। तो one by thirteen. Next, if a card is drawn at random from a pack of fifty two cards, what is the chance of getting a spade और एस? तो बच्चों स्पेड कितना होता है हमारे पास? तेरह होते हैं, और एस कितने होते हैं हमारे पास? चार। पर सारे बच्चों को पता है एक एस तो स्पेड के अंदर भी तो होता है, एक एस स्पेड का भी तो होता है, बोलो हाँ, चिड़ी का। स्पेड मतलब क्या हुआ? चिड़ी, सॉरी सॉरी, स्पेड मतलब चिड़ी नहीं, स्पेड मतलब पान, चिड़ी मतलब क्लब। तो पान का भी तो एक एस होता है, एक इक्का जो होता है, एस मतलब क्या होता है? इक्का, A for, A for apple, तो एक ए फॉर एप्पल स्पेड के पास भी तो होता है। तो जो तेरह कार्ड है स्पेड के, स्पेड के जो तेरह कार्ड है उसके अंदर एक इक्का ऑलरेडी है, तो बचे हुए तीन इक्का काउंट करो आप, तीन ए काउंट करो, या फिर आप इसको ऐसे बोल लो, टोटल हो गया सत्रह, इसमें से माइनस करो वन, क्यों? डबल काउंटिंग हो गई। बोलो हाँ, सारे बच्चे बोलो हाँ, डबल काउंटिंग हो गई। एक ए यहाँ पर भी काउंट हो गया और एक ए यहाँ पर भी काउंट हो गया। ए जो है वो दो बार काउंट हो गया, एक बार स्पेड के तेरह पत्तों में काउंट हो गया और एक बार एस के चार पत्तों में काउंट हो गया। तो डबल काउंटिंग की प्रॉब्लम के कारण एक माइनस करो तो हो गया सिक्सटीन। तो सिक्सटीन डिवाइडेड बाय फिफ्टी टू, बताओ कितना आ जाएगा? Sixteen by fifty two, four by thirteen. समझ में आया सबको? स्पेड जो होता है बच्चों उसको हम कहते हैं पान के पत्ते। तेरह पत्ते होते हैं जिसके अंदर एक इक्का भी होता है, और एस का मतलब होता है चार इक्के। अब वो चार इक्कों में से एक इक्का तो इसके अंदर ही होता है, तो आप उसको दो बार काउंट कर लेते हो। तेरह बार आप स्पेड के पत्ते काउंट कर लिए, चार बार आपने एस काउंट कर लिए, चार इक्का होता है। तो आपने एक बार जो पान का इक्का था वो यहाँ भी काउंट हो गया और पान का इक्का एक बार यहाँ भी काउंट हो गया, दो बार काउंट हो गया। समझ में आया कि नहीं? फटाफट से बताओ। पान का इक्का दो बार काउंट हो गया है, समझ में आया कि नहीं बताओ? यस तो एक बार हटाना पड़ेगा। यस भैया yes, okay. The probability of drawing a black ball from a bag containing eight white और फाइव ब्लैक बॉल। तो ब्लैक बॉल की प्रोबेबिलिटी है फाइव और टोटल प्रोबेबिलिटी है थर्टीन। डन बच्चों, ब्लैक बॉल की प्रोबेबिलिटी है फाइव, टोटल प्रोबेबिलिटी हो गई five plus eight. A bag containing ten red और ten green ball, a ball is drawn from it, probability that it is a green ball. तो ग्रीन बॉल की प्रोबेबिलिटी है टेन और टोटल प्रोबेबिलिटी है ट्वेंटी, तो ये हो गया one by two. One by two बोलो यस और नो।
नेक्स्ट, प्रोबेबिलिटी कि ए सच बोलेगा फोर बाय फाइव है, प्रोबेबिलिटी कि बी सच बोलेगा थ्री बाय फोर है। प्रोबेबिलिटी ये बताओ कि दोनों एक दूसरे को कॉन्ट्राडिक्ट करें। कॉन्ट्राडिक्शन का मतलब क्या होता है? कॉन्ट्राडिक्शन का मतलब होता है कि जब ए सच बोलेगा तो बी को झूठ बोलना पड़ेगा, तभी तो कॉन्ट्राडिक्शन होगा। बोलो हाँ। जब मैं ऐसे ऐसे कर रहा हूं तो तुम ऐसे ऐसे करोगे तभी तो कॉन्ट्राडिक्शन होगा। कॉन्ट्राडिक्शन का मतलब होता है एक प-, दोनों, दो लोगों का अलग पॉइंट ऑफ व्यू होना। कॉन्ट्राडिक्शन का मतलब क्या होता है? दो व्यक्तियों का अलग पॉइंट ऑफ व्यू होना। तो जब मैं हाँ बोलूंगा तब तुमको ना बोलना पड़ेगा, सो डैट हमारा कॉन्ट्राडिक्शन हो। तो बोल रहा है कि बताओ क्या प्रोबेबिलिटी कि दोनों एक दूसरे से कॉन्ट्राडिक्ट करेंगे। तो बच्चों ए जो है वो सच बोलेगा, उसकी प्रोबेबिलिटी है फोर बाय फाइव। इसका मतलब ए लाई यानी कि झूठ बोलेगा, उसकी प्रोबेबिलिटी हो जाएगी one by five, one minus four by five यानी कि वन बाय फाइव। बी सच बोलेगा, उसकी प्रोबेबिलिटी है थ्री बाय फोर, यानी कि बी लाई यानी कि झूठ बोलेगा, उसकी प्रोबेबिलिटी है वन बाय फोर। तो हमें बताना है प्रोबेबिलिटी कि दोनों एक दूसरे को कॉन्ट्राडिक्ट करने चाहिए, यानी कि जब ए सच बोले तो बी को झूठ बोलना पड़ेगा और जब बी झूठ, अ, बी सच बोले तो ए को झूठ बोलना पड़ेगा। तो ए सच बोल रहा है, ए सच बोल रहा है तब बी को झूठ बोलना पड़ेगा कॉन्ट्राडिक्शन के लिए, प्लस जब ए झूठ बोलेगा तब बी को सच बोलना पड़ेगा, तब होगा कॉन्ट्राडिक्शन। तो फोर डिवाइडेड बाय फाइव ये हो गया one by five plus three by twenty, four plus three तो ये हो गया सेवन बाय ट्वेंटी, ठीक है, सेवन बाय ट्वेंटी। बोलो हाँ। चलो बताओ, समझ में आया कॉन्ट्राडिक्शन वाला केस? फटाफट से बताओ। एक सच तो दूसरा झूठ, दूसरा झूठ, अ, दूसरा सच तो पहला झूठ। ऐसे क्वेश्चन और भी तरीके से आ सकते हैं कि in how many ways this question will be solve. तो उसमें भी ऐसा होता है कि ए सॉल्व कर लेगा, बी नहीं कर पाएगा, बी सॉल्व कर लेगा, ए नहीं कर पाएगा, या दोनों सॉल्व कर लेंगे। तो ऐसा होता है, उसके लिए मैं दूसरा तरीका बताता हूँ कि दोनों सॉल्व नहीं कर पाएंगे, उसकी प्रोबेबिलिटी निकालो और वन से माइनस कर दो, करेक्ट। तो ये कॉन्ट्राडिक्शन वाला क्वेश्चन था। नेक्स्ट, अब a problem in probability was given to C, three CA students A, B और C, whose chance of solving it one by three, one by five, one by two respectively. अब ये सीएमए मॉड्यूल का क्वेश्चन है ना, फिर भी यहाँ सीए स्टूडेंट्स लिखा है, तो लोग ये मत सोचना ये सीए मॉड्यूल का क्वेश्चन है, ये सीएमए मॉड्यूल का ही क्वेश्चन है।
What is the probability that the problem would be solve, तो क्या प्रोबेबिलिटी की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। तो बच्चों अब बहुत हेडेक है ये क्वेश्चन को सॉल्व करना नॉर्मल तरीके से। क्या करना पड़ेगा, आपसे क्वेश्चन बोल रहा है बताओ क्या प्रोबेबिलिटी की क्वेश्चन सॉल्व हो जाना चाहिए, चाहे एक जन करे, चाहे दो जन करे, चाहे तीनों करे। तो सोचो कितना लंबा सॉल्यूशन बनेगा कि आप बोलोगे ए ने सॉल्व कर लिया, बी सी नहीं कर पाए, ए ने नहीं किया, बी कर लिया, सी नहीं कर पाया, ए बी नहीं कर पाया, सी कर लिया, ए बी कर लिए, सी नहीं कर पाया, बी सी कर लिए, ए नहीं कर पाया, सी ए कर लिए, बी नहीं कर पाया, और ए बी सी तीनों सॉल्व कर लिए। ये है इस क्वेश्चन का नॉर्मल सॉल्यूशन करने का अप्रोच। अब बताओ क्या ये क्वेश्चन बहुत बड़ा नहीं हो गया? फटाफट से बताओ, बड़ा हो गया ना क्वेश्चन, इतने सारे तरीके हैं। तो हमारे पास क्या उपाय है इसका? ओके, हमारे पास क्या उपाय है इसका? उपाय ये है कि वो प्रोबेबिलिटी निकालो कि तीनों क्वेश्चन ना सॉल्व कर पाए और उसको वन से माइनस कर दो, और उसको वन से माइनस कर दो। तो वो प्रोबेबिलिटी निकालो कि तीनों क्वेश्चन नहीं सॉल्व कर पाए, तो one by three question solve करने की प्रोबेबिलिटी है, तो नहीं करने की प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी? टू बाय थ्री हो जाएगी, into one by five solve करने की प्रोबेबिलिटी है, तो फोर बाय फाइव हो जाएगी नहीं सॉल्व करने की प्रोबेबिलिटी, और वन बाय टू सॉल्व करने की प्रोबेबिलिटी यानी one by two half half नहीं सॉल्व करने की प्रोबेबिलिटी हो जाएगी। बोलो हाँ। तो ये हो गई probability of this question is never going to be solve. इसको वन से माइनस कर देना तो आपको प्रोबेबिलिटी मिल जाएगी कि ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। ये है आसान तरीका, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा फटाफट से बताओ, टू और टू कैंसिल हो गया, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फिफ्टीन माइनस फोर क्या हो गया, इलेवन बाय फिफ्टीन। डन बच्चों। तो this is how you are going to solve these kind of questions, ठीक है। क्योंकि क्वेश्चन ने कहा the probability that the question will be solve, वो ये नहीं बोल रहा है कि कौन सॉल्व करेगा, क्वेश्चन सॉल्व हो जाना चाहिए बस, ठीक है। बताओ, डन, आगे समझ में? Yes, okay next. If the overall percentage of success in an exam is sixty, बोल रहा है सिक्सटी परसेंट बच्चे एग्जाम में पास हो जाते हैं, मतलब सॉरी सिक्सटी परसेंट चांस है कि एक बच्चा एग्जाम में पास हो सकता है, सिक्सटी परसेंट चांस है कि एक बच्चा एग्जाम में पास हो सकता है। तो what is the probability that out of a group of four student at least one pass हो जाए? तो बोल रहा है क्या प्रोबेबिलिटी है कि चार बच्चों में से कम से कम एक जन पास हो जाए। कम से कम एक मतलब एक भी पास हो सकता है, दो भी पास हो सकते, तीन भी पास हो सकते, चार भी पास हो सकते हैं। तो अब खुद सोचो, ये फिर वैसी क्वेश्चन बन गया, पहला पास, दूसरा, तीसरा, चौथा फेल, पहला फेल, दूसरा पास, तीसरा, चौथा फेल, पहला दूसरा फेल, तीसरा पास, चौथा फेल, पहला दूसरा तीसरा फेल, चौथा पास, पहला दूसरा पास, तीसरा चौथा फेल, पहला तीसरा फेल, पहला तीसरा पास, दूसरा चौथा फेल, पहला और आखिरी फेल, दूसरा और तीसरा पास, ऐसे करके कितने केसेस बनाने पड़ेंगे तुमको। तो उससे आसान तरीका क्या है कि one minus probability that all of the student will going to be fail, सारे बच्चे फेल हो जाए उसकी प्रोबेबिलिटी से माइनस कर दो। तो फेल होने की प्रोबेबिलिटी क्या है, 0.4, 0.4, 0.4, 0.4। तो प्रोबेबिलिटी निकालो कि चारों के चारों फेल हो जाए। तो चारों फेल होने की प्रोबेबिलिटी क्या है, 0.4 पहला फेल, 0.4 दूसरा भी फेल, 0.4 तीसरा भी फेल और 0.4 चौथा भी फेल। तो चारों एक साथ फेल हो गए, उसकी प्रोबेबिलिटी ये है, प्रोबेबिलिटी ऑफ फेल। तो 1 माइनस प्रोबेबिलिटी ऑफ फेल करो, 2 3 4 माइनस 1, तो ये आ रहा है 0.9744। ठीक है, समझ में आ रहा है ये वाला केस? फटाफट से बताओ कि क्यों हम लोग नॉर्मल तरीके से ना जाके रिवर्स तरीके से सॉल्व करते हैं इस टाइप के क्वेश्चन को। 1 माइनस फेल की प्रोबेबिलिटी ले लेते हैं या 1 माइनस नॉट सॉल्विंग की प्रोबेबिलिटी ले लेते हैं, क्योंकि हमसे क्वेश्चन पूछता है बताओ एटलीस्ट एक जन तो कर ही ले। ओके हाँ, मल्टीप्लाई क्यों हो रहा है नितिन? क्योंकि चारों बच्चे फेल कर रहे हैं ना हम लोग यहाँ पर। ये, ये और वाला केस नहीं है, ये एंड वाला केस है। चारों के चारों को एक साथ फेल कर रहे हैं हम लोग और फिर 1 से माइनस कर रहे हैं सो that हमको कम से कम एक जन तो पास होगा ना। अच्छा बताओ, एक ही केस ऐसा बन रहा है जहाँ पर चारों बच्चे फेल हो रहे हैं और उसकी प्रोबेबिलिटी, उसकी प्रोबेबिलिटी है 0.4 इंटू 0.4 इंटू 0.4 इंटू 0.4, जो भी आया हो, ठीक है, 0.0256 आया है। तो दिस इज द प्रोबेबिलिटी कि चारों के चारों फेल हो जाएँगे। तो अगर मैं इसको टोटल प्रोबेबिलिटी से माइनस कर दूँ तो मेरे को वो वाले केसेस मिलने लग जाएँगे ना जहाँ पर एटलीस्ट एक जन पास हो रहा हो। मैंने एक केस लिया जिसमें चारों के चारों फेल हो रहे हैं और उसकी प्रोबेबिलिटी है 0.0256। अगर मैं इसको टोटल प्रोबेबिलिटी से माइनस करूँ तो सोचो वो केसेस मिलने लग जाएँगे जिसमें चारों फेल नहीं हो रहे होंगे। और चारों फेल नहीं हो रहे होंगे केस मतलब कोई एक पास हो रहा है, दो पास हो रहा है, तीन पास हो रहे हैं, चारों पास हो रहे हैं, वो हमको नहीं पता, पर कम से कम कोई ना कोई तो पास हो रहा होगा। ठीक है बच्चों, डन, बोलो। यस, नेक्स्ट देखो, if the probability of a horse A winning a race is one by six, तो बोल रहा है प्रोबेबिलिटी की पहला हॉर्स वन बाय सिक्स रेस जीत जाएगा वन बाय सिक्स है। Probability that horse B winning the race one by four है, ठीक है, तो दोनों की विनिंग की प्रोबेबिलिटी दी हुई है। What is the probability that one of the horse will win, तो क्या प्रोबेबिलिटी है कि कोई एक ही हॉर्स जीते, तो इसका मतलब ये है पहले हॉर्स को जब जिताओगे तो दूसरे हॉर्स को हरवाना पड़ेगा, और जब दूसरे हॉर्स को जितवाओगे तो पहले हॉर्स को हरवाना पड़ेगा। तो फटाफट से बताओ, अगर इसकी जीतने की प्रोबेबिलिटी वन बाय सिक्स है तो हारने की प्रोबेबिलिटी हो जाएगी फाइव बाय सिक्स, और इसकी जीतने की प्रोबेबिलिटी वन बाय फोर है तो हारने की प्रोबेबिलिटी हो जाएगी थ्री बाय फोर। तो ये देखो, ए विन की प्रोबेबिलिटी, बी लूज की प्रोबेबिलिटी, ए लूज की प्रोबेबिलिटी तब बी विन की प्रोबेबिलिटी। तो एक घोड़ा जीतेगा तो दूसरा हारेगा, दूसरा जीतेगा तो पहला हारेगा। ठीक है, क्या आ रहा है इसका आंसर? वन बाय थ्री आ रहा है, वन बाय थ्री, तो आंसर है नन ऑफ दिस। ओके, समझ गए? एक जीतेगा दूसरा हारेगा, दूसरा जीतेगा तो पहला हारेगा। One of the horse will win, किसी एक को ही जिताना है, किसी एक को ही जिताना है। ठीक है, वर्ड गेम का ध्यान रखे करो ना, किसी एक को ही जिताना है तो दूसरे को हराना पड़ेगा। चलो, एक मैन किल कर सकता है बर्ड को वंस इन फाइव शॉट्स, तो एक में से पांच बार वो क्या कर रहा है, किल कर रहा है बर्ड को। तो probability that bird is not killed, तो वन माइनस किल निकाल दो तो प्रोबेबिलिटी ऑफ नॉट किल्ड मिल जाएगा। अरे सिंपल शब्दों में कॉमन सेंस यार, कॉमन सेंस कि वो पांच में से एक बार बर्ड को मार रहा है तो चार बार नहीं मार रहा है, बात खत्म। One out of five he is killing the bird, that means four out of five he is not killing the bird. बोलो बर्ड बर्ड, बोलो बर्ड बर्ड, बोलो bird bird, bird bird, very very good. ठीक है, चलो अब ये वाला क्वेश्चन मुझे नहीं पता इस जन्म में हम लोग और कितने बार सॉल्व करने वाले हैं। याद है व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी कि एक साल में वो लीप ईयर है तो दो सैटरडे हो, मतलब सॉरी 53 सैटरडे हो, तो याद करो आखिरी दो दिन बच जाते हैं हमारे पास। बोलो हाँ, है ना? 360, फटाफट से बताओ, एक लीप ईयर है मतलब 366 डेज है हमारे पास। 364 डेज में सारे बच्चे बताओ 364 डिवाइडेड बाय 7, हमारे 52 कंप्लीट वीक्स हो जाते हैं 364 डेज में। बोलो हाँ, तो इसका मतलब 364 डेज में हमारे कंफर्म 52 सैटरडे तो आ गए। सारे बच्चे बोलो यस और नो। 364 डेज में, साल में 366 डेज है, 364 डेज में हमारे confirm 52 Monday, 52 Tuesday, 52 Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday आ चुके हैं। 52 बार हर हफ-, हर एक दिन आ चुका है, 52 बार हर एक दिन साल में आ चुका है। अब बचे दो दिन, अब बचे साल के आखिरी दो दिन। अब वो आखिरी दो दिन कोई भी कुछ भी हो सकता है, वो हो सकता है Monday Tuesday, Tuesday, Tuesday Wednesday, Wednesday Thursday, Thursday Friday, Friday Saturday, Saturday Sunday.
और संडे मंडे, तो इनमें से कोई भी दो डेज का कॉम्बिनेशन वो हो सकता है, वो आखिरी दो दिन साल का। याद है ना परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन में किए हैं, किए ना परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन में सेम क्वेश्चन यार, फोटो कॉपी सेम, बस प्रोबेबिलिटी में आ गया अभी ये, है ना। तो 52 वीक्स हमारे 364 डेज में कंप्लीट हो गए, आखिरी दो दिन बचे, वो दो दिन कुछ भी हो सकता है। तो टोटल नंबर ऑफ आउटकम कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात, टोटल नंबर ऑफ आउटकम सेवन है। अब इसमें से हमको चाहिए दो सैटरडे, दो आउटकम ऐसे जिसमें सैटरडे आ रहा है, सॉरी दो ऐसे कॉम्बिनेशन है बच्चों जिसमें सैटरडे आ रहा है, बोलो हाँ, दो ऐसे कॉम्बिनेशन है आउट ऑफ सेवन जिसमें सैटरडे आ रहा है। हमें चाहिए बताओ साल में 53 सैटरडे होना चाहिए, तो ऐसे दो कॉम्बिनेशन हमारे बन रहे हैं आउट ऑफ सेवन, तो प्रोबेबिलिटी हो गया टू बाय सेवन, प्रोबेबिलिटी हो गया टू बाय सेवन, ठीक है। दो ऐसा कॉम्बिनेशन बन सकता है फ्राइडे सैटरडे और सैटरडे संडे, जिसमें सैटरडेज आ रहे हैं और उसके कारण 53 सैटरडे इन अ ईयर हो जाएगा, ठीक है। तो क्या प्रोबेबिलिटी है, टू बाय सेवन प्रोबेबिलिटी है, ओके। चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन भी करा हुआ है। What is the probability that three children selected at random would have different birthdays? तो पहले वाले को पास 365 डेज है पैदा होने के लिए, पर, पर पहला वाला एक दिन रिजर्व कर लेगा तो दूसरे वाले के पास 364 डेज होगा, और फिर दूसरा वाला एक दिन रिजर्व कर लेगा तो तीसरे वाले के पास 363 डेज होगा। सबके केस में टोटल नंबर ऑफ आउटकम 365 है, क्योंकि हम प्रोबेबिलिटी निकाल रहे हैं। तो परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन में प्रोबेबिलिटी नहीं निकाल रहे थे, तो बस यही आंसर था 365 इंटू 364 इंटू 363। पर अभी हम प्रोबेबिलिटी निकाल रहे हैं तो नीचे टोटल नंबर ऑफ आउटकम भी लेना पड़ता है, नीचे टोटल नंबर ऑफ आउटकम लेना पड़ता है, तो 365 का क्यूब यानी कि ए आंसर है, ठीक है, ओके बोलो। यस, नेक्स्ट है बच्चों, बेस थ्योरम किस चीज में यूजफुल है? रिवाइज करने में, कंप्यूट करने में, conditional probability, sequential probability, none of this. Conditional probability, Bayes theorem is the concept of conditional probability, we all know Bayes theorem is the concept of conditional probability, correct? Yes, okay. Next देखो, लेट ए और बी दो इवेंट्स हैं जहां पी ए पी बी और पी ए इंटरसेक्शन बी दिया हुआ है, तो पी ए बाय बी पूछ रहा है, तो P A by B conditional probability का क्वेश्चन है, तो इसका फॉर्मूला होता है P A intersection B upon जो नीचे है, जो नीचे है उसकी प्रोबेबिलिटी यानी कि पी बी, तो ये हो जाएगा one by twelve upon one by four, ठीक है, तो ये हो गया four by twelve, four by twelve मतलब फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट, फोर थ्री जा twelve, one by three answer, easy. बोलो।
समझ में आया? यस और नो? यस और नो बेटा बोलना पड़ता है चैट बॉक्स में, या तो बोलो यस या तो बोलो नो, यस और नो, ठीक है। ओके यस, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। In connection with the random experiment it is found that P A P B P A union B P B by A पूछ रहा है, तो बी बाय ए निकालने के लिए क्या निकालना पड़ेगा? पी ए इंटरसेक्शन बी निकालना पड़ेगा, अपॉन पी ए होगा ना। तो पी ए इंटरसेक्शन बी कैसे निकलेगा? पी ए यूनियन बी के फॉर्मूले से निकलेगा। A union B is equal to क्या होता है? P A plus P B minus P A intersection B. तो हमको पी ए यूनियन बी दिया हुआ है फाइव बाय सिक्स, ठीक है। इसको उधर ले जाओ, इसको इधर ले आओ, तो फॉर्मूला तो वैसे ही दिखेगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा P A intersection B is equal to P A plus P B minus P A union B. तो कितना आ रहा है बताओ? Two divide by three memory plus three divide by five memory plus five divide by six memory minus M R C, zero point four three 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 आ रहा है, ठीक है। हमको निकालना है पी बी बाय ए, जिसका फॉर्मूला होता है पी ए इंटरसेक्शन बी, हमने निकाल लिया है, अपॉन पी ए जो नीचे है वो लेना होता है। तो टू डिवाइड बाय थ्री कितना होता है? ये होता है zero point six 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 six, तो point six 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 six, तो ये आ रहा है zero point six five, zero point six five. कौन सा ऑप्शन होगा आंसर? थर्टीन डिवाइड बाय ट्वेंटी, हाँ सी आंसर है zero point six five. Okay, P A into P B से इंटरसेक्शन ही निकाल सकते। दीक्षा बेटा क्या ये इंडिपेंडेंट इवेंट्स का क्वेश्चन है? बताओ। Hello everyone, ladies and gentleman, only in case of independent events you have the right to use that formula P A intersection B is equal to P A into P B. Okay, तो make sure you will not do this kind of mistake, ठीक है। जब तक क्वेश्चन इंडिपेंडेंट इवेंट्स ना बोल दे, पी ए इंटू पी बी से ए इंटरसेक्शन बी नहीं निकाल सकते। ओके डन है बच्चों, फटाफट से बताओ समझ में आया क्या?
Okay, next, P A intersection B 0.10, P probability of B not 0.80, probability of A by B पूछ रहा है। तो ए बाय बी का मतलब होता है probability of A intersection B upon probability of B. सारे बच्चे बताओ बी नॉट दिया है, अरे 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 बी नॉट दिया है तो 1 से माइनस कर दो, प्रोबेबिलिटी ऑफ बी मिल जाएगा। तो 0.10 अपॉन 0.20 we will get 0.5, 0.5। Done बच्चों, समझ में आया? बी नॉट दिया था तो हमने बी निकाल लिया 1 से माइनस करके, 1 minus B not is equal to B. बोलो easy easy easy. Okay, last question of your old module, but exam में आ सकता है तो ऐसा सोचना मत कि नहीं करके जाना होता है, ठीक है। ए और बी दो इवेंट है such that P A P B P A plus B यानी कि यूनियन दिया हुआ है, then P B by A पूछ रहा है तो इंटरसेक्शन निकालना है, तो P A intersection B is equal to probability of A plus probability of B minus probability of A union B. तो ये आ रहा है 0.083333, तो probability of B by A is equal to 0.083333 upon 0.3333, probability of A ना, तो ये आ रहा है 0.25 यानी कि 1/4। डन, फटाफट से बताओ। यस, ओके। नेक्स्ट बच्चों, न्यू सिलेबस के मॉड्यूल का क्वेश्चन है जो कि क्वेश्चन नंबर 25 तक चलेगा ना, ये क्वेश्चन नंबर 25 तक आपके न्यू सिलेबस के मॉड्यूल के क्वेश्चन है। देखो, probability theory is often referred to as, तो probability theory is often referred to as science of prediction, science of uncertainty, science of chance और साइंस ऑफ डिसीजन मेकिंग। बताओ प्रोबेबिलिटी थ्योरी को आप क्या कहते हो? Science of, no it's not prediction, वो तो रिग्रेशन एनालिसिस है। Chance of, science of uncertainty, it's not also chance, chance का मतलब होता है गैम्बलिंग, ठीक है, तो it's science of uncertainty. Okay, याद रखना, it's a science of uncertainty. Okay, आपकी इंस्टीट्यूट जो आंसर टिक करके आती है आपको वही टिक करके आना है, अनटिल अनलेस वो आंसर सब्जेक्टिव ना हो और एकदम ऑब्वियस हो कि यार ये तो गलत ही आंसर है, तब आप उसको सही टिक करके आओगे। पर जब सब्जेक्टिव आंसर होता है तो जो इंस्टीट्यूट टिक करती है वही। Science of uncertainty is probability. In general probability बताओ, इन जनरल प्रोबेबिलिटी इज, Exclusive no, absolute possibility no, exclusive no, inclusive relative probability yes. तो, तो in general probability is a numerical value जो कि 0 से 1 के बीच में हो, इंक्लूडिंग 0 और 1, इंक्लूडिंग 0 और 1, एक्सक्लूसिव की वजह से ये दोनों को काट दिया मैंने। डिस्क्राइब करता है relative, relative possibility of event. मेरे को एक बात बताओ, प्रोबेबिलिटी ने जो बात बोल दी क्या वो 100% सच होने वाली है? Answer is no. तो कभी भी वो एब्सोल्यूट बात नहीं करता। एब्सोल्यूट का मतलब होता है कंफर्म। तो प्रोबेबिलिटी कभी भी क-, देखो, प्रोबेबिलिटी का अपने आप में मतलब है चांस, प्रोबेबिलिटी का अपने आप में मतलब है तुक्का, प्रोबेबिलिटी का अपने आप में मतलब है possibility. Possibility is the correct word. तो प्रोबेबिलिटी एब्सोल्यूट बात कैसे कर सकता है? वो रिलेटिव बात ही करेगा। आ रही बात समझ में? और वैसे भी प्रोबेबिलिटी 0 से 1 यानी कि, यानी कि आपका परसेंटेज फॉर्म में एक्सप्रेस किया जाता है, रेशियो फॉर्म में एक्सप्रेस किया जाता है। बोलो हाँ, सारे बच्चे बोलो, रेशियो और परसेंटेज का मतलब रिलेटिव मेजर होता है ना? बोलो, रेशियो या फिर परसेंटेज में अगर कोई भी चीज निकालते हो तो उसको हम क्या कहते हैं? रिलेटिव मेजर कहते हैं। रिलेटिव मेजर कंपेयर कर, कंपेयर करना पॉसिबल है। सारे बच्चे बताओ, प्रोबेबिलिटी निकाल के कोई चीज का कंपैरिजन करना पॉसिबल है? Answer is yes. क्या आप प्रो-, प्रो-, प्रोबेबिलिटी का यूज करके आप दो चीजों को कंपेयर कर पाते हो? Answer is yes. तो ये रिलेटिव मेजर हुआ ना। सारे बच्चे बताओ, ये रिलेटिव मेजर हुआ कि नहीं हुआ? तो probability is a absolute measure और अ रिलेटिव मेजर? फटाफट से बताओ, probability is a absolute measure और अ रिलेटिव मेजर? Relative measure, क्योंकि आप इसको कंपैरिजन के लिए यूज कर सकते हो, ठीक है, can be used for comparison. Okay, next probability बताओ, दो इवेंट ए और बी का 0.05 और 0.95 है, तो we can infer that no, no, C event B जो है वो ज्यादा प्रोबेबल है टू हैपन। सारे बच्चे बताओ, बी की प्रोबेबिलिटी ज्यादा है, 0.95 है, और ए की प्रोबेबिलिटी 0.05 है, तो इसका मतलब क्या कह सकता हूं कि बी की होने की संभावनाएँ ज्यादा हैं, बी की होने की संभावनाएँ ज्यादा हैं। नेक्स्ट, सन जो है वो डिसअपियर कर जाएगा फ्रॉम ब्लू स्काई से टुडे फॉरएवर। तो सूरज जो है बच्चों वो आज हमारे नीले गगन से हमेशा के लिए गायब हो जाएगा, हमेशा के लिए गायब हो जाएगा। वाओ बोल रही है दीक्षा, वेरी गुड। तो with our available information and believe which one of the following value is most appropriate as probability of the event. तो प्रोबेबिलिटी ऑफ इवेंट क्या हो जाएगा बच्चों? जीरो, क्योंकि क्या कभी सन गायब हो सकता है? सारे बच्चे बताओ, क्या कभी सन फॉरएवर के लिए गायब हो सकता है? आंसर इज नो। तो प्रोबेबिलिटी ऑफ इवेंट इज जीरो, ठीक है, probability of the event is zero. Next, odd in favour दिया है आपको फाइव टू टू, तो इसका मतलब क्या है बताओ, बोलो, बहुत easy. Five is to two, five is to two दिया हुआ है आपको ऑड इन फेवर, तो इसका मतलब क्या है बताओ? This means that, very very good, A answer है। इसका मतलब ये है कि टोटल सेवन ट्रायल्स होने वाले हैं जिसमें से वो इवेंट पांच बार होगा, क्योंकि फेवर दिया हुआ है, फेवर दिया हुआ है तो वो इवेंट पांच बार होगा और दो बार नहीं होगा, ठीक है। ऑड इन फेवर का मतलब यही होता है कि जो पहले दिया है उसका मतलब है कि इतने बार हो जाएगा, इतने बार सक्सेस मिलेगी, और जो बाद में दिया इतने बार फेलियर। और अगर उल्टा दिया हो, ऑड इन अगेंस्ट दिया हो, तो पहले वाला फेलियर दूसरा वाला सक्सेस दिया होता है, ठीक है। चलो बताओ, classical probability is based on assumption that, तो क्लासिकल प्रोबेबिलिटी किस एजम्पशन पे बेस्ड है बताओ? क्लासिकल प्रोबेबिलिटी कि क्या आउटकम ऑलरेडी पता होगा? नो। क्या आउटकम ऑलवेज पॉइंट फाइव होगा? नो। क्या आउटकम ऑलवेज वन होगा? नो। क्या आउटकम इक्वली लाइकली होगा? यस। तो all the outcomes are equally likely, ठीक है। बोलो। Next, if an experiment has a set of event that includes every possible outcome, then the set is called. Every possible outcome अगर उसमें मिला हुआ है तो आप उसको क्या कहते हो? एवरी पॉसिबल आउटकम मतलब प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी ऑफ दैट इवेंट वन हो जाएगी। तो बोलो इसको हम क्या कहते हैं? अगर एवरी पॉसिबल आउटकम है तो इसको हम क्या कहते हैं? एग्जॉस्टिव कहते हैं। म्यूचुअली एग्जॉस्टिव बोलोगे या कलेक्टिव एग्जॉस्टिव बोलोगे? म्यूचुअली बोलोगे या कलेक्टिव? कलेक्टिव, ओके। बच्चों थ्योरी है बच्चों, बियर करना पड़ेगा। I can not help in theory, जो है यही है बच्चों। मेरे को पता है तुम लोगों को थोड़ी पीड़ा होती है थ्योरी पढ़ने में, पर क्या करें, जो है यही है। ओके।
दोनों में डिफरेंस क्या है? देखो दोनों में डिफरेंस ये है, म्यूचुअली का मतलब होता है आपस में, साथ में, और कलेक्टिवली मतलब होता है पूरा सैंपल स्पेस, ठीक है। तो जो म्यूचुअली वर्ड है वो ज्यादातर हम लोग एक्सक्लूसिव के लिए यूज करते हैं, इसीलिए इसके लिए भी यूज करते हैं, म्यूचुअली एग्जॉस्टिव के लिए भी यूज करते हैं, पर उसमें बहुत कम एलिमेंट्स होते हैं। जैसे मान लो ए बी और सी तीन ही एलिमेंट्स हुए, तो उनको हम कह रहे हैं ये तीनों आपस में एग्जॉस्टिव है, और कलेक्टिव एग्जॉस्टिव मतलब पूरा सैंपल स्पेस एग्जॉस्टिव है। तो इसलिए ज्यादा अप्रोप्रिएट वर्ड ये है। अगर ये वर्ड नहीं होता आंसर में तो ये भी टिक करके आ सकते थे ऑब्वियसली, पर ये इट्स ऑल अबाउट ज्यादा अप्रोप्रिएट वर्ड कौन सा है, ठीक है। ओके, फटाफट से बताओ, आगे बढ़े। चलो नेक्स्ट, क्लासिकल प्रोबेबिलिटी क्या बताता है कि number of favourable outcome number of total outcome के बराबर है, number of favourable number of trials के बराबर है, upon number of trials, number of possible upon number of trials, और number of trials upon number of possible. तो देखो सिर्फ पॉसिबल आउटकम्स के लिए नहीं लेते हैं हम लोग, number of favourable outcome. Favourable outcome का मतलब मैंने आपको बताया था कि जो आंसर हमें चाहिए, जो आंसर हमें चाहिए, अब वो फेवरेबल आउटकम जरूरी नहीं है पॉसिबल आउटकम्स हो, जरूरी नहीं है हम सिर्फ ट्रू ट्रू का आंसर लेके चले, हम फॉल्स फॉल्स को भी ले सकते हैं ना। फेवरेबल आउटकम का मतलब होता है हमें जो चाहिए है आंसर, तो number of favourable outcome upon total outcome, ठीक है। Addition rule for mutually exclusive events क्या होता है बताओ? म्यूचुअली एक्सक्लूसिव का पी ए यूनियन बी क्या होता है? एक्सक्लूसिव है मतलब दोनों साथ में कभी नहीं होने वाला, एक्सक्लूसिव है मतलब दोनों साथ में कभी नहीं होने वाला है। ए आंसर है, very very good. Probability of A union B is equal to probability of A plus probability of B, because intersection is zero, क्योंकि एक्सक्लूसिव इवेंट है। अगर दो अनबायस्ड कॉइन को टॉस करोगे एक बार तो probability of getting both head, तो दोनों हेड यानी कि हेड हेड, तो one by four, one by four बोलो ना, head head, yes okay. Next, the probability that a leap year selected at random contain 53 Sunday, तो वही है two by seven, two by seven किसके बराबर आएगा? Zero point two eight five seven, zero point two eight six, ठीक है। Next, a lot contain ten items of which तीन डिफेक्टिव है। ओके, तो दस आइटम है जिसमें से तीन आइटम खराब है। तीन आइटम्स को आपको चूज करना है from the lot at random one after another, तो एक एक करके तीनों तीन आइटम आपको उठाने हैं उस दस आइटम्स में से, और रिप्लेसमेंट नहीं करना है, मतलब एक बार उठा लिए तो उसको रख लेना, वापस मत डाल देना। प्रोबेबिलिटी बताओ कि तीनों आइटम जो आप सिलेक्ट कर रहे हो वो डिफेक्टिव आना चाहिए। तो बच्चों तीन डिफेक्टिव आउट ऑफ टेन, मैंने पहला उठा लिया, तीन डिफेक्टिव थे आउट ऑफ टेन, मैंने पहला उठा लिया, तो पहले, पहला वाला आइटम डिफेक्टिव होगा, उसकी प्रोबेबिलिटी ये है। बोलो हाँ, पहला आइटम डिफेक्टिव होगा उसकी प्रोबेबिलिटी है थ्री बाय टेन, क्योंकि टोटल तीन डिफेक्टिव है आउट ऑफ टेन। अब मैंने एक डिफेक्टिव उठा लिया, क्या बोल रहा है, तीनों आइटम उठा रहे हो वो डिफेक्टिव होना चाहिए। मैंने पहला आइटम डिफेक्टिव उठा लिया, तो अब बचा कितने, दो डिफेक्टिव बचे और टोटल नाइन। इसमें से भी एक नि-, निकाल लिया मैंने, एक डिफेक्टिव निकाल लिया और दस में से मैंने एक निकाल लिया ना, तो अब दो बचे डिफेक्टिव आउट ऑफ नाइन। अब मैंने दूसरा भी निकाल लिया, दूसरा भी मैंने निकाल लिया डिफेक्टिव, तो अब एक डिफेक्टिव बचा आउट ऑफ एट। तो व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी कि तीनों डिफेक्टिव होंगे, दिस इज द प्रोबेबिलिटी। बताओ कितना आ रहा है, बताओ कितना आ रहा है, जीरो पॉइंट जीरो जीरो एट। ठीक है, तो टोटल दस आइटम थे जिसमें से तीन डिफेक्टिव थे। मैंने पहला आइटम उठाया जो कि डिफेक्टिव होना चाहिए, तो थ्री बाय टेन। अब मैंने एक आइटम निकाल लिया तो एक डिफेक्टिव भी कम हो गया, दो हो गए, और दस में से भी एक आइटम मैंने निकाल लिया तो अब नौ हो गए। ठीक है, नौ आइटम हो गए। फिर मैंने दूसरा दूसरा भी डिफेक्टिव निकालना है मेरे को, तो टू बाय नाइन, दो डिफेक्टिव बचे हैं तो two by nine out of total nine. मैंने फिर एक और निकाल लिया डिफेक्टिव, तो अब एक डिफेक्टिव बचा है और आठ आइटम बचे हैं, तो वन बाय एट, आखिरी भी डिफेक्टिव चाहिए मेरे को। तो व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी कि तीनों डिफेक्टिव होना चाहिए, दिस इज द प्रोबेबिलिटी। आ गया समझ में? फटाफट से बताओ, मॉड्यूल का क्वेश्चन है ये, बताओ समझ में आया क्या? ओके चलो नेक्स्ट। प्रोबेबिलिटी ऑफ ए दिया है, बी दिया है और सी दिया है। एज्यूम करो A B C independent event है। Probability of occurrence of at least बोल रहा है, एटलीस्ट मतलब यूनियन पूछ रहा है, तो probability of A union B union C पूछ रहा है। इसका फॉर्मूला होता है probability of A plus probability of B plus probability of C plus, sorry minus probability of A intersection B minus probability of A intersection C minus probability of B intersection C plus probability of A intersection B intersection C. Okay, this is the formula. तो प्रोबेबिलिटी ऑफ ए है 0.3, बी का है 0.2, सी का है 0.1। ए इंटरसेक्शन बी का प्रोबेबिलिटी हो जाएगा probability of A into probability of B. क्यों? क्योंकि ये इंडिपेंडेंट इवेंट है दीक्षा। तो 0.3 into 0.2 minus 0.3 into 0.1 minus 0.2 into 0.1 plus A intersection B intersection C में तीनों को मल्टीप्लाई कर दो, तो 0.3 इंटू 0.2 इंटू 0.1। अब इसको सॉल्व कर दो।
तो आ रहा है zero point four nine six, zero point four nine six, done. चलो फटाफट से बताओ, zero point four nine six, easy. नहीं नहीं, कैलकुलेशन मिस्टेक हुई है, ज़ीरो पॉइंट फोर नाइन सिक्स आएगा। अरे फोर एट फोर तो ऑप्शन में ही नहीं है, फोर एट फोर तो ऑप्शन में ही नहीं है। तो बच्चों जहाँ आपको इंडिपेंडेंट इवेंट दिखा, आप इंटरसेक्शन निकालने के लिए मल्टीप्लिकेशन रूल लगा सकते हो, ठीक है। आगे बढ़े, yes, next question. In IPL Kolkata Knight Riders play करती है seventy percent of their games night में, ठीक है, सेवेंटी परसेंट गेम्स नाइट में प्ले होते हैं, इसका मतलब थर्टी परसेंट गेम्स डे में प्ले होते होंगे, okay, and thirty percent games during day. Team पचास परसेंट नाइट गेम्स जीतती है, पचास परसेंट नाइट गेम्स उन लोग जीत जाते हैं, इसका मतलब पचास परसेंट हार जाते हैं, okay, ninety percent of day games जीत जाते हैं, अच्छा नाइन्टी परसेंट ऑफ डे गेम्स जीत जाते हैं, इसका मतलब टेन परसेंट गेम हार जाते हैं। तो टुडेज न्यूज़पेपर के अकॉर्डिंग उन्होंने कल का मैच जीत लिया था, दे वॉन येस्टरडेज मैच। तो प्रोबेबिलिटी बताओ कि गेम जो है वो रात में खेला गया था, तो प्रोबेबिलिटी बताओ कि गेम रात में खेला गया और वो लोग जीत गए, बेस थ्योरम है ना, बेस थ्योरम है। तो प्रोबेबिलिटी कि गेम रात में खेला गया और लोग जीत गए upon total probability of winning. तो टोटल प्रोबेबिलिटी ऑफ विनिंग मतलब रात में खेला गया और जीत गए प्लस सुबह खेला गया और जीत गए, तो इससे आपका आंसर आ जाएगा। तो point seven into point five memory plus point three into point nine memory plus point seven into point five divide memory recall is equal to, तो ये आ रहा है zero point five six four, हम्म, five six four five, ठीक है।
<clears throat> नहीं समझ में आया कोई बात नहीं, मैं समझा दूँगा, कोई बात नहीं। I tell you Bayes theorem, don't worry. सुनो क्या होता है पैसे का, नहीं भैया क्या होता है बेस थ्योरम ये बताओ। देखो बेस थ्योरम बच्चों एक कंडीशनल प्रोबेबिलिटी है। बेस थ्योरम क्या है? एक कंडीशनल प्रोबेबिलिटी है। मुझे ये बताओ कंडीशनल प्रोबेबिलिटी तो पता है ना? कंडीशनल प्रोबेबिलिटी तो पता है ना? P B by A is equal to P A intersection B upon P A, P A by B is equal to P A intersection B upon P B. पता है कि नहीं पता है? फटाफट फटाफट से बताओ। <clears throat> Diksha, Afifa, yes, okay. Bayes theorem भी बच्चों एक कंडीशनल प्रोबेबिलिटी है, बट थोड़ा सा हायर वर्जन में। पूछो क्या बेस थ्योरम बोलता है कि बताओ what is the chances, what is the chances of happening of this event provided another event already happen. तो ये तो कंडीशनल प्रोबेबिलिटी जैसे डेफिनेशन है। तो बेस थ्योरम का ना एक बहुत खतरनाक टाइप का फॉर्मूला है। अब वो फॉर्मूला मैंने नोट्स में दिया हुआ है क्योंकि इसके ऊपर इंस्टीट्यूट ने एक बार डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा था, एग्जाम में नहीं, एमक्यूपी वगैरह में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा था। तो मैंने फॉर्मूला तो दिया हुआ है, पर आपको बोलो फॉर्मूला जाए तेल लेने, आप बोलो फॉर्मूला जाए तेल लेने, हम तो समझेंगे लॉजिक से बेस थ्योरम क्या होता है। तो बेस थ्योरम का बच्चों फंडामेंटल प्रिंसिपल वही है, favourable outcome upon total outcome. सुन रहे हो? बेस थ्योरम का फंडामेंटल प्रिंसिपल यही है, favourable outcome upon total outcome. भैया एग्जाम्पल, अब जैसे ये वाला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन कह रहा है कि K K R Kolkata Knight Riders game play करती है, बोलो हाँ, ध्यान से समझना ना, गेम प्ले करती है। उस गेम प्ले में बच्चों ये लोग अपने जो मैचेस खेलते हैं, अपने जो मैचेस खेलते हैं उसमें से ये नाइट में मैच खेलते हैं बच्चों सेवेंटी परसेंट, यानी कि ज़ीरो पॉइंट सेवन ज़ीरो टाइम्स, मतलब टोटल जितने भी मैच खेलते होंगे उसमें से सत्तर परसेंट मैच ये लोग रात में खेलते हैं और थर्टी परसेंट मैच यानी ज़ीरो पॉइंट थ्री ज़ीरो मैच वो डे में खेलते हैं। ओके, फिर क्वेश्चन ने कहा कि अगर वो मैच नाइट में खेले, कंडीशनल प्रोबेबिलिटी, कंडीशनल प्रोबेबिलिटी ध्यान से सोचो, कंडीशनल प्रोबेबिलिटी कि वो अगर मैच रात में खेले तो फिफ्टी परसेंट चांस है कि वो मैच जीत जाएँगे। ओ फिफ्टी परसेंट चांस है कि वो मैच जीत जाएँगे, इसका सिंपल मतलब ये हुआ कि फिफ्टी परसेंट चांस है कि वो हार जाएँगे। अच्छा, अब दूसरा कि थर्टी परसेंट केस में उनका मैच डे में होता है, अगर वो मैच डे में खेले तो नाइन्टी परसेंट चांस है कि वो मैच जीत जाएँगे। ओ माय गॉड, यस। और टेन परसेंट चांस है कि वो मैच हार जाएँगे ऑब्वियसली। तो आपको ये बताना है। अच्छा ये बताओ, ये फ्लो चार्ट सबको, ये सॉरी ये ट्री सबको समझ में आया? फटाफट से बताओ, ये फ्लो चार्ट बोल लो या ट्री बोल लो, डिसीजन ट्री बोल लो, ये सबको समझ में आया कि वो लोग मैच नाइट में खेलते हैं सत्तर परसेंट चांस में और थर्टी परसेंट चांस वो डे में खेलते हैं। अब एक बात बताओ, कंडीशनल प्रोबेबिलिटी लग रही है कि नहीं लग रही है कि वो जीतेंगे? इसकी प्रोबेबिलिटी फिफ्टी परसेंट होगी कब? जब वो मैच नाइट में खेलेंगे। तो हुआ कि नहीं कंडीशनल प्रोबेबिलिटी कि the probability that they will win the match is fifty percent provided, provided the match will happen at night, और probability that they will win the match is ninety percent, is ninety percent, is ninety percent provided they will play the match in day time, provided they will play the match at day time. तो सारे बच्चे बताओ, पहले अपने आप को सेटिस्फाई करो, क्या ये कंडीशनल प्रोबेबिलिटी का केस है कि probability of one event provided another event already happen. तो प्रोबेबिलिटी बताओ, जैसे मान लो हम लोग स्टेडियम में बैठे हैं, जैसे मान लो हम लोग स्टेडियम में बैठे हैं, ठीक है, तो मैं पूछ रहा हूँ बताओ भाई आज के के आर जीतेगी कि नहीं जीतेगी, बताओ बताओ फटाफट से बताओ, दीक्षा बताओ क्या आज के के आर जीतेगी कि नहीं जीतेगी? मैं स्टेडियम में बैठा हूं ना, आम, गेम चल रहा है लॉस एंजलिस में, लॉस एंजलिस में, तो दीक्षा को ये भी नहीं पता कि वहां दिन है, रात है, शाम है, क्या है, नहीं पता उसको, नहीं पता। तो वो पहला क्वेश्चन क्या पूछेगी मेरे से, ये बताओ। पहले वो ये पूछेगी बताओ टाइम क्या हुआ है, बोलो। हाँ मैं बोल रहा हूँ के के आर जीतेगी कि नहीं जीतेगी, मैं दीक्षा से पूछ रहा हूँ आज के के आर जीतेगी कि नहीं जीतेगी, मैं बैठा हूँ लॉस एंजलिस में, फटाफट से बताओ, फटाफट से बताओ क्या के के आर जीतेगी? तो दीक्षा तो इंडिया में बैठी है, वो पूछ रही है पहले ये बताओ कि टाइम क्या हुआ है। तो फटाफट से बताओ, हो गई ना कंडीशनल प्रोबेबिलिटी, हुई कि नहीं हुई? कि whether the KKR will win the match और not, it depends upon what is the time, whether it is day और नाइट। तो ये है कंडीशनल प्रोबेबिलिटी। तो Bayes theorem is conditional probability. अब सुनो, सौ बात की एक बात, हमको क्या करना है? Favourable outcome upon total outcome. हमको फॉर्मूला वॉर्मूला नहीं रटना है बेस थ्योरम का, हमको बोलना है फेवरेबल आउटकम अपॉन टोटल। हर क्वेश्चन में बेस थ्योरम के हर क्वेश्चन में हम ये फ्लो चार्ट बनाएँगे। पहले ये बात अपने आप से प्रॉमिस करो, बेस थ्योरम का क्वेश्चन आएगा एग्जाम में, एक सेकंड लगाएँगे, ये फ्लो चार्ट बना लेंगे, और फिर उसके बाद हम बोलेंगे favourable outcome upon total outcome. अब देखो फेवरेबल आउटकम क्या है, जरा देखो।
फेवर, फेवरेबल आउटकम है, बताओ probability that the game was played at night और they will won the match. ये देखो, according to today's newspaper the they won yesterday, तो उन्होंने पिछला मैच जीता है। तो प्रोबेबिलिटी बताओ कि गेम रात में हुआ था, प्रोबेबिलिटी बताओ कि क्या गेम रात में हुआ था। तो सारे बच्चे बताओ क्या पूछ रहा है आपसे, probability of winning, probability of winning, बोलो हाँ। तो जैसी क्वेश्चन ने बोला probability of winning, probability of losing को भूल जाओ, सारे बच्चे भूल जाओ, भूलो भूलो भूलो, फटाफट से भूल जाओ, अरे भूलो ना। जैसे ही क्वेश्चन ने कहा प्रोबेबिलिटी ऑफ विन बताना है, लूज भूल जाओ, लूज भूल जाओ, अब विनिंग के ऊपर फोकस करो। क्वेश्चन बोल रहा है प्रोबेबिलिटी ऑफ विनिंग बताओ प्रोवाइडेड गेम रात में हुआ होना चाहिए, गेम रात में होना चाहिए। तो सारे बच्चे बताओ ये फेवरेबल आउटकम नहीं हो गया कि प्रोबेबिलिटी कि वो लोग जीत गए, वो लोग जीत गए और गेम रात में हुआ है, और गेम रात में हुआ है, ये हुआ फेवरेबल आउटकम। ये क्या हुआ? ये हुआ फेवरेबल आउटकम कि उन्होंने मैच जीत लिया और गेम रात में हुआ है। दोनों को मल्टीप्लाई करना है क्योंकि दोनों साथ में हो रहा है ना। सारे बच्चे बताओ रात में खेल रहे तभी तो प्रोबेबिलिटी 50% है विन की, तो दोनों इवेंट साथ में होगा, तो इसलिए बीच में मल्टीप्लाई है, इसलिए बीच में मल्टीप्लाई है क्योंकि दोनों इवेंट साथ में होगा। प्रोबेबिलिटी, अच्छा इसको ऐसे करके निकाल लो, इसको ऐसे निकाल लो, रुको एक सेकेंड। विन एट नाइट, इसकी प्रोबेबिलिटी क्या है? Point five into point seven. Exam में मत करना ना, बस समझाने के लिए बता रहा हूँ। Zero point three five. Lose at night, तो हार जाएँगे रात को, point seven into point five, zero point three five. वैसी विन एट डे, तो उसकी प्रोबेबिलिटी पॉइंट थ्री दिन में खेलेंगे और पॉइंट नाइन जीत जाएँगे, जीरो पॉइंट टू सेवन। और लूज एट डे, इसकी प्रोबेबिलिटी point three into point one. तो अब देखो मैंने क्या निकाला, मैंने निकाला कि प्रोबेबिलिटी कि वो लोग रात में खेल के जीत जाएँगे पॉइंट थ्री फाइव, प्रोबेबिलिटी कि लोग रात में खेल के हार जाएँगे पॉइंट थ्री फाइव, प्रोबेबिलिटी कि वो दिन में खेल के जीत जाएँगे पॉइंट टू सेवन, प्रोबेबिलिटी कि वो दिन में खेल के हार जाएँगे पॉइंट जीरो थ्री। हमें क्या निकालना है, व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी कि they will win at night. तो क्या निकालना है, probability that they will win और उसमें भी एट नाइट। तो बच्चों ये बताओ फेवरेबल आउटकम क्या है, फेवरेबल आउटकम है probability of win at night, ये हो गया zero point three five divided by बच्चों total outcome, divided by total outcome. अब मुझे ये बात बताओ टोटल आउटकम क्या लूं, टोटल आउटकम ऑफ विनिंग।
लूज को तो भूल जाओ क्वेश्चन में। टोटल आउटकम ऑफ विनिंग, तो बच्चों total outcome of winning at night plus winning at day, winning at night ले लो प्लस विनिंग एट डे ले लो, टोटल आउटकम ऑफ विनिंग चाहिए ना, तो win at night divide by win at night plus win at day. Yes correct Nitin, win at night divided by win at night plus win at day, ठीक है। तो इस तरीके से बेस थ्योरम वर्क करता है। अब इसको अगर आप निकालोगे तो 0.35 डिवाइडेड बाय 0.62, तो ये आ जाएगा 0.5645। अब मुझे बताओ बेस थ्योरम सबको समझ में आया क्या? This is how Bayes theorem works, this is the Bayes theorem बच्चों, फटाफट से बताओ। यस, ओके ओके भैया डन। इधर देखो, the chance of getting a defective screw from two boxes A और बी आर वन बाय फाइव और वन बाय सिक्स। तो बोल रहा है अगर आप बॉक्स ए उठाओगे तो क्या चांस है कि उसमें से डिफेक्टिव स्क्रू निकलेगा वन बाय फाइव, और अगर आप बॉक्स बी उठाओगे तो क्या चांसेस है कि उसमें से डिफेक्टिव स्क्रू निकलेगा वन बाय सिक्स। तो पहले तो बच्चों ये बताओ बॉक्स कैसे उठाने वाले हो? तो अब box is selected at random. ओ, तो सारे बच्चे बताओ ए और बी बॉक्स को आप रैंडमली उठाने वाले हो, तो फटाफट से क्या मुझे बताओ कि ए बॉक्स और बी बॉक्स उठाने की प्रोबेबिलिटी क्या हो गई? ए और बी दो बॉक्स है, उसमें से कोई एक बॉक्स आप रैंडमली सिलेक्ट करोगे तो उसकी प्रोबेबिलिटी क्या हो गई? One by two. Very very good. तो पहले तो बॉक्स उठाओगे, तो बॉक्स ए उठाओगे उसकी प्रोबेबिलिटी हो गई वन बाय टू, और बॉक्स बी उठाओगे उसकी प्रोबेबिलिटी भी हो गई वन बाय टू, क्योंकि आप उसको रैंडमली उठाने वाले हो। ठीक है, बोलो समझ में आया यहाँ तक? एक बॉक्स आप उठाने वाले हो ए और बी में से और वो रैंडमली उठाने वाले हो, तो दोनों की प्रोबेबिलिटी हो गई हाफ और हाफ। ओके, अब क्वेश्चन कह रहा है कि अगर आप बॉक्स ए उठाओगे और उससे डिफेक्टिव स्क्रू निकलेगा, उसकी प्रोबेबिलिटी है वन बाय फाइव। तो वन बाय फाइव है डिफेक्टिव स्क्रू उठाने की, यानी कि फोर बाय फाइव होगा नो डिफेक्टिव स्क्रू की। ओके, और अगर आप बॉक्स बी उठाओगे तो उसमें से डिफेक्टिव स्क्रू निकलेगा, उसकी प्रोबेबिलिटी है वन बाय सिक्स, और नो डिफेक्टिव स्क्रू निकलेगा, उसकी प्रोबेबिलिटी ऑटोमेटिकली हो जाएगी फाइव बाय सिक्स। फटाफट से बताओ ये फ्लो चार्ट सबको समझ में आया कि बॉक्स ए उठाओगे उससे डिफेक्टिव स्क्रू निकलेगा, उसकी प्रोबेबिलिटी है वन बाय फाइव, यानी कि नो डिफेक्टिव स्क्रू की प्रोबेबिलिटी है four by five, one minus one by five, simple. और बॉक्स बी उठाओगे उसमें से डिफेक्टिव स्क्रू निकलेगा, उसकी प्रोबेबिलिटी है वन बाय सिक्स, और नो डिफेक्टिव स्क्रू है उसकी प्रोबेबिलिटी हो जाएगी सिंपली फाइव बाय सिक्स। ओके, अब आगे देखो, a screw is drawn at random from the selected box. तो आपने एक बॉक्स को रैंडमली सिलेक्ट किया और उसमें से भी एक स्क्रू रैंडमली निकाला। Okay, it is found to be defective, और वो स्क्रू निकल गया डिफेक्टिव। तो जैसे ही बच्चों आपको पता चला क्वेश्चन डिफेक्टिव की बातें कर रहा है, नो डिफेक्टिव को भूल जाओ। बोलो हाँ। जैसे ही आपको क्वेश्चन पता चला कि क्वेश्चन तो डिफेक्टिव की बातें करने वाला है, क्वेश्चन तो डिफेक्टिव की बातें करने वाला है, तो नो डिफेक्टिव को भूल जाओ। ठीक है। Find the probability that it is came from box A. तो बताओ क्या प्रोबेबिलिटी है कि वो बॉक्स नंबर ए से आया था। चलो बच्चों बताओ, फटाफट से बताओ। तो प्रोबेबिलिटी कि आप बॉक्स नंबर ए सिलेक्ट कर रहे हो और एक डिफेक्टिव स्क्रू उठा रहे हो upon total probability of defective screw. तो box number A into defective screw plus box number B into defective screw. ओ, तो ये हो गया कंडीशनल प्रोबेबिलिटी। अच्छा हाँ ये बात है, ओ ये बात है भैया, हाँ यही बात है। तो ये आ रहा है zero point five four five four, six divide by eleven. बताओ क्या ये क्वेश्चन सबको समझ में आया? ध्यान से देखो और बताओ। बेस थ्योरम बच्चों, बेस थ्योरम, फटाफट से देखो और बताओ क्या ये क्वेश्चन सबको समझ में आया? वन बाय टू लेट नहीं किए सोनम, मेरे को एक बात बताओ, आपके पास दो ऑप्शन है, दोनों में से कोई एक सिलेक्ट करना है, तो दोनों को पिक करने की प्रोबेबिलिटी वन बाय टू हुई ना, हाफ हाफ, दो बॉक्सेस है बेटा सोनम, आप दोनों में से कोई एक बॉक्स को रैंडमली सिलेक्ट करोगे तो उसकी प्रोबेबिलिटी क्या हुई, हाफ और हाफ। लेट थोड़ी करना है, हाफ और हाफ ही है, लेट नहीं करना है, क्लासिकल प्रोबेबिलिटी है वो, ठीक है।
दो आइटम है, कोई एक रैंडमली सिलेक्ट करना है तो it's probability is half, equally likely, right? Equally likely, two items random selection, equally likely, half और हाफ, तो उसको लेट नहीं करना पड़ता, दैट इज सिंपल। ये देखो लिखा था box is selected at random, ठीक है, डन। यस भैया यस, ओके। देखो इधर देखो, इधर देखो, you note that your officer is happy on 60% of your calls. तो बोल रहा है 60% कॉल्स में आपके ऑफिसर खुश रहते हैं, खुश, हैप्पी हैप्पी। 60% कॉल में हैप्पी रहते हैं आपके ऑफिसर, ओके। तो इसका मतलब ही यही है कि 40% कॉल में सैड रहते होंगे। इसका मतलब क्या है कि 40% कॉल में सैड रहते होंगे, बोलो हाँ। 60% में हैप्पी मतलब 40% में sad, okay. So you assign a probability of 0.60, हाँ हमने भी वही असाइन किया, या फिर 6/10 बोल लो, एक ही बात है। You have notice also that if he is happy he acceded to your request with a probability of 0.0। क्या कह रहा है कि आपने ये भी नोटिस किया है कि अगर वो व्यक्ति खुश है, आपके ऑफिसर खुश हैं, तो वो 40% टाइम आपकी रिक्वेस्ट को मान लेते हैं, आगे कर देते हैं, फॉरवर्ड कर देते हैं। तो अगर वो खुश है बच्चों तो 40% टाइम वो आपकी रिक्वेस्ट को हाँ बोल देंगे, यानी कि इसका मतलब यही है कि 60% टाइम ना बोल देंगे, बोलो हाँ, 60% टाइम ना बोल देंगे, 40% टाइम हाँ बोल देंगे, मतलब 60% टाइम ना बोल देंगे, ठीक है। Whereas if he is not happy, if he is not happy मतलब सैड है, he accede to your request with a probability of 0.1। ओ मतलब अगर वो दुखी हैं तो हाँ बोलने के चांसेस मात्र 10% है। अच्छा, मतलब ना बोलने के चांसेस 90% हो गए। फटाफट से बताओ, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? ये बात सबको समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है कि आपने नोटिस किया कि आपके ऑफिसर कॉल पे 60% टाइम खुश और 40% टाइम दुखी होते हैं। जब वो खुश होते हैं तो 40% चांस है कि वो आपकी रिक्वेस्ट को ओके बोल के आगे बढ़ा देंगे, तो इसका मतलब 60% टाइम ना बोलने के चांसेस भी हैं। और जब वो दुखी होते हैं तो सिर्फ 10% चांस है कि वो आपकी रिक्वेस्ट को थम्स अप देंगे, 90% चांस है कि वो आपकी रिक्वेस्ट को ना बोल देंगे। तो फटाफट से बताओ, ये था क्वेश्चन, क्या क्वेश्चन सबको समझ में आ गया? फटाफट से बताओ, क्या क्वेश्चन सबको समझ में आ गया है?
यस भैया यस। तो अब देखो, यू कॉल वन डे, आपने एक दिन कॉल लगाया and he acceded to your request और उन्होंने हाँ कह दिया। ओ my God, oh my God. तो सारे बच्चे बताओ ये क्वेश्चन हाँ वाला है, तो क्या मैं ना वाला केस भूल जाऊँ? फटाफट से बताओ। ये क्वेश्चन हाँ के ऊपर फोकस करने वाला है, ये क्वेश्चन किसके ऊपर फोकस करने वाला है? हाँ के ऊपर, हाँ के ऊपर। तो क्या मैं ना वाले केसेस भूल जाऊँ? आंसर इज यस। तो अब बताओ व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी कि वो उस दिन हैप्पी थे? अच्छा, व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी कि वो उस दिन हैप्पी थे? चलो तुम लोग बताओ व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी कि वो उस दिन हैप्पी थे? फाइनल आंसर बताओ क्या होगा? Probability that he acceded your request provided he is happy that day, provided he is happy that day. चलो देखते हैं। Probability is equal to happy होने की प्रोबेबिलिटी इंटू उन्होंने आपकी रिक्वेस्ट को मान लिया अपॉन हैप्पी होने की प्रोबेबिलिटी इंटू उन्होंने आपकी रिक्वेस्ट को मान लिया प्लस सैड होने की प्रोबेबिलिटी इंटू उन्होंने आपकी रिक्वेस्ट को मान लिया। ठीक है, तो येस होने वाली टोटल प्रोबेबिलिटी डिनोमिनेटर में लोगे। तो ये हो जाएगा बच्चों point six into point four memory plus point four into point one memory plus point six into point four divide memory recall is equal to, ये आ रहा है जीरो पॉइंट एट फाइव सेवन, ये आ रहा है जीरो पॉइंट एट फाइव सेवन। देखो अब जहां पर गलती हुई है चेक करो, चेक करो और मुझे भी बताना कहाँ गलती हुई तुम लोग से। हमने ली ऊपर फेवरेबल आउटकम, फेवरेबल आउटकम क्या है कि उन्होंने आपकी कॉल पे हाँ बोल दिया और वो हैप्पी थे, तो zero point six zero into zero point four zero divided by total, divided by total, total मतलब हाँ बोल दिया और हैप्पी थे, ना बोल दिया और हैप्पी थे, सॉरी हाँ बोल दिया और हैप्पी थे, हाँ बोल दिया और सैड थे, तो हाँ बोलने की टोटल प्रोबेबिलिटी, ठीक है, हाँ बोलने की टोटल प्रोबेबिलिटी सही आया था, ओके कोई बात नहीं। जिसका बेटा गलत हुआ होगा वो एक बार चेक कर लो कहाँ गलती हुई, जिसका गलत हुआ था एक बार चेक कर लो कहाँ गलती हुई है।
समझ गए? समझ गए? ओके, ये देखो, एक कंपनी के पास बच्चों दो प्लांट है मैन्युफैक्चरिंग के लिए, स्कूटर बनाने के लिए, ठीक है, स्कूटर बनाने के लिए। ओके, प्लांट वन मैन्युफैक्चर कर रहा है 80% ऑफ द स्कूटर। तो स्कूटर बनाने के लिए दो प्लांट है, प्लांट वन मैन्युफैक्चर कर रहा है 80% ऑफ द स्कूटर, प्लांट वन। इसका मतलब ही यही है कि प्लांट टू 20% ऑफ द स्कूटर्स को मैन्युफैक्चर कर रहा होगा। At plant one 85 out of 100 scooters rated standard quality और बेटर क्वालिटी। बोल रहा है प्लांट वन से निकला हुआ स्कूटर जो होता है उसमें से 85 स्कूटर आउट ऑफ 100, यानी कि 85% स्कूटर्स को हम, हम लोग बोलते हैं गुड क्वालिटी का स्कूटर है। कैसी क्वालिटी का स्कूटर है? स्टैंडर्ड क्वालिटी का। स्टैंडर्ड मतलब गुड होता है ना, स्टैंडर्ड क्वालिटी का स्कूटर है। इसका मतलब यही हुआ कि 15% स्कूटर्स जो होंगे वो बैड क्वालिटी के स्कूटर होंगे, डिफेक्टिव होंगे, ठीक है। At plant two only 65 out of 100 scooter are rated standard और बेटर क्वालिटी। और बोल रहा है अगर प्लांट टू में मैन्युफैक्चरिंग करोगे तो 65% स्कूटर स्टैंडर्ड क्वालिटी के होंगे और 35% स्कूटर बैड क्वालिटी के होंगे, ठीक है। Okay, what is the probability that the scooter selected at random came from plant one if it is known that the scooter is of standard quality? तो क्या प्रोबेबिलिटी है बच्चों, क्या प्रोबेबिलिटी है कि अगर आप एक स्कूटर को रैंडमली सिलेक्ट करोगे तो वो आया है प्लांट वन से और वो एक स्टैंडर्ड क्वालिटी का स्कूटर है, ठीक है। आगे बोल रहा है what is the probability that the scooter came from plant two if it is known that the scooter is of standard quality. और सेकंड क्वेश्चन पूछ रहा है कि क्या प्रोबेबिलिटी है कि स्कूटर जो है वो प्लांट टू से आया है और it is known that the scooter is of standard quality. तो आई थिंक ऑप्शन में सेकंड क्वेश्चन का ही आंसर दिया हुआ है, ठीक है। ओके, ऑप्शन में सेकंड वाले क्वेश्चन का ही आंसर दिया है। तो चलो सेकंड वाला क्वेश्चन बेस थ्योरम का ही है, फर्स्ट वाला भी बेस थ्योरम का है, सेकंड वाला सॉल्व करते हैं। What is the probability that the scooter came from plant number two and it is known to be standard quality. तो जैसे ही बच्चों क्वेश्चन ने कहा स्टैंडर्ड क्वालिटी, जैसे ही क्वेश्चन ने कहा स्टैंडर्ड क्वालिटी, क्या मैं बैड क्वालिटी को भूल जाऊँ? सारे बच्चे बताओ, जैसे ही क्वेश्चन ने कहा स्टैंडर्ड क्वालिटी, क्या मैं बैड क्वालिटी भूल जाऊँ? बोलो। हाँ भैया, स्टैंडर्ड क्वालिटी को याद रखो बस। ओके, तो बोल रहा है standard quality came from plant number two. तो बच्चों प्लांट नंबर टू का प्रोबेबिलिटी है 0.20 और स्टैंडर्ड क्वालिटी का प्रोबेबिलिटी है 0.65 डिवाइडेड बाय टोटल प्रोबेबिलिटी। तो प्लांट नंबर वन का प्रोबेबिलिटी इंटू स्टैंडर्ड क्वालिटी का प्रोबेबिलिटी प्लस प्लांट नंबर टू का प्रोबेबिलिटी इंटू स्टैंडर्ड क्वालिटी का प्रोबेबिलिटी, ठीक है। तो ये हो गया total probability of standard quality, ठीक है। तो point eight into point eight five Point two into point six five, point two into point six five divide memory recall is equal to, तो ये आ रहा है zero point one six zero four. B answer है zero point one six zero four. फटाफट से बताओ बच्चों, समझ में आया कि नहीं? इजी हो गया बेस थ्योरम, फटाफट से बताओ क्या बेस थ्योरम मक्खन हो गया? अच्छा, इस क्वेश्चन में दो क्वेश्चन थे क्योंकि ये क्वेश्चन मॉड्यूल का क्वेश्चन है, इलस्ट्रेशन, जिसको मैंने एमसीक्यू बना दिया है, ठीक है। तो इसका जो पहला वाला क्वेश्चन था ना, उसको आप इग्नोर करो। What is the probability that the scooter selected at random came from plant one, it is known that the scooter is of standard quality. तो पहले वाले क्वेश्चन में कुछ नहीं करना था, point eight into point eight five लेना था न्यूमरेटर में। मैं आंसर बता देता हूँ, उसका आंसर कैसे निकालते, पॉइंट एट को पॉइंट एट फाइव से मल्टीप्लाई करके न्यूमरेटर में ले लेते तो आंसर आ जाता, ठीक है। पॉइंट एट को पॉइंट एट फाइव से पहला वाला क्वेश्चन, पर पहले वाले क्वेश्चन का ऑप्शन मैंने दिया नहीं, मैंने सीधा दूसरे वाले क्वेश्चन का ऑप्शन दिया हुआ है ना आपको, ठीक है। ओके बच्चों, तो पहला वाला क्वेश्चन आप सिंपली इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। ओके, बेस थ्योरम बन रहा है कि नहीं, फटाफट से बताओ सारे बच्चे, बताओ बेस थ्योरम बन रहा है कि नहीं बन रहा है? बन रहा है, ओके, वेरी वेरी गुड। चलो एक और क्वेश्चन बस कर लेते हैं बेस थ्योरम के ऊपर। बॉक्स वन में तीन डिफेक्टिव और सेवन नॉन डिफेक्टिव बॉल है, बॉक्स टू में एक डिफेक्टिव और नाइन नॉन डिफेक्टिव बॉल है। अगर आप एक बॉक्स को रैंडमली सिलेक्ट करोगे, यानी कि one by two one by two, तो और उसमें से एक ड्रॉ निकालोगे, तो क्या प्रोबेबिलिटी है कि बॉक्स वन आपने चूज किया है और उसमें से एक डिफेक्टिव बॉल निकाली गई है, ठीक है। तो बच्चों सबसे पहले एक बॉक्स है, बॉक्स वन सिलेक्ट करने की प्रोबेबिलिटी है वन बाय टू और बॉक्स टू सिलेक्ट करने की प्रोबेबिलिटी भी है one by two, equal probability, ठीक है। बॉक्स वन में तीन डिफेक्टिव और सेवन नॉन डिफेक्टिव बल्ब है, तो डिफेक्टिव होने की प्रोबेबिलिटी है थ्री बाय टेन और नॉन डिफेक्टिव होने की प्रोबेबिलिटी हो गई सेवन बाय टेन, ठीक है। जबकि बॉक्स टू में अम, एक डिफेक्टिव और नौ नाइन डिफेक्टिव है, तो एक डिफेक्टिव बल्ब है और यहां पर नाइन नॉन डिफेक्टिव बल्ब है, ठीक है। तो क्या प्रोबेबिलिटी है कि बल्ब जो है वो डिफेक्टिव होने वाला है, प्रोवाइडेड आपने उसको बॉक्स वन से निकाला है, ठीक है। तो जैसे ही क्वेश्चन ने कहा डिफेक्टिव, जैसे ही क्वेश्चन ने कहा डिफेक्टिव, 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 मैंने कहा भूल जाओ कि नॉन डिफेक्टिव जैसा कुछ है क्वेश्चन में, भूल जाओ कि नॉन डिफेक्टिव जैसा कुछ है क्वेश्चन में, अब सिर्फ डिफेक्टिव पे फोकस करो। अब क्या प्रोबेबिलिटी पूछ रहा है कि डिफेक्टिव बल्ब ड्रॉन फ्रॉम पहले नंबर का बॉक्स, तो पहले नंबर के बॉक्स की probability into defective bulb upon पहले नंबर का box into defective bulb plus दूसरे नंबर का बॉक्स इंटू डिफेक्टिव बल्ब। तो इसका प्रोबेबिलिटी निकाल दो, ये आ रहा है 0.75, यानी कि three by four. Done, three by four done बच्चा पार्टी, फटाफट से बताओ। तो I am expecting now Bayes theorem में अब गॉड लेवल अचीव हो गया होगा, फटाफट से बताओ। बेस थ्योरम में अब तुम लोग को गॉड लेवल वाली फीलिंग आ चुकी होगी, ठीक है। मैंने कंटिन्यूअस क्वेश्चन इसलिए करा दिए बीच में वहां के क्वेश्चन को छुड़वा के, क्योंकि मेरे को चाहिए था बेस थ्योरम में प्रैक्टिस हो जाए तुम्हारी। तो अब बेस थ्योरम एग्जाम में आएगा तो बन जाएगा, फटाफट से बताओ। अब बेस थ्योरम एग्जाम में आएगा तो बन जाएगा, यस, ओके। तो चलो फिलहाल आज की क्लास में हमने ये क्वेश्चन नंबर 14 तक किया है। We will continue from question number 15। अभी ये मॉड्यूल के ही क्वेश्चन आपके चल रहे हैं, ठीक है बच्चा पार्टी। चलो आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए God bless you, take care, keep practicing and bye bye.